रायल सीमा पर पहुंचेगा तो चारो तरफ खुन दिखेगा कहता था लेकिन यह तो पान का पिक भी नहीं दिखाए दे रहा है कहा था कि स्टेशन पर सिर्फ सफेद कार ही नहीं दिखेगी बलकि सफेद शर्ट पहने हुए सो लोग एक आदमी के पीछे तलवार और भाला लेकर कातने के लिए दौर रहे होंगे लेकिन यह हाथों कोछुआ हमी नहीं है तुम लोग ट्रेन में चलने के लिए दौर क्यों रहे हुए ट्रेन तो खड़ी है मैं तुछे कुछ पूछ रहा हूँ तू कोने बे तू बता तो खड़ी चैकांच सिर्के का इगो हट नहीं करने का वरना बहंगा पड़ेगा सिंगम फिलम मैंने भी देखी है चाहँ लेकिन अपना शेर गहनों की तरह चमाक रहा है ब्यूटिफुल सन्राइज में भी स्मोग एफेक्ट यह बहुत भी एफेक्ट है मैं अमेरिका से आ रहा था तो रिटन टिकेट ले लिया था मैं वापस चला जाओ क्या मैंने टिकेट केंसिल करवाने के लिए नानी को कह दिया है अब टाइम पास क्यों कर रहा है चलना अच्छा क्यों भे इतनी सुभा सुभा बम क्यों फैका यही मैंने उससे पूछा था लेकिनों सांग ने मुझे एक जापड़ जार दिया यार चल छोड यार हम उनके मेरा दानमकार होता है दिवाना अमसे क्या भूर हूब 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 यह अपनी गार ह यह एपनी गार है right driver का है driver नहीं है पर चाभी तो यहीं है आच्छा पूछा अश्टर टु villains का पता है पार यहां चाहा हूँ वहां रहा तो मिली जाती है अरे यार, वाल सिमा का मौसम बहुत ही कराब है, यहां बड़ी गर्मी लग रही है यार, बड़े पसीने आ रहे हैं यह भगवान अमेरिका में तो भिकारियों के घर पे भी ऐसी होती है यह बता तेरे प्यार के चकर में मुझे पसीना बाना जरूरी है क्या अरे यार, मेरे लिए इतना नहीं कर सकता क्या इंडिया की लड़कियों में क्या रखा है यार, अपने अमेरिका में देख, बिना बुलाए लड़किया जली आती हैं वो भी एक दो दिन के लिए नहीं, जब तक अपना दिल चाहे पड़ी रहती हैं एक आत बच्चे होगे, तो भी कोई बात नहीं, संबद रखना है, रखोने तो अपने रास्ते चलो, इसी को अमेरिका में डेटिंग कहते हैं तूने कितनी लड़कियों के साथ डेटिंग किये? अच्छा वो क्यों? मेरी हाइट और पसनाल्टी के हिसाब से एक भी लड़की मुझे पसंद नहीं आई उपर से मैं कितना बीजी रहता हूँ तुझे पता है न यार अच्छा तू अपनी प्यार की कहनी बता अरे बहुत लंबी है यार बताले यार टाइम पस्त होगा बाबू मैं बिना स्यूच का बल्प हूँ बाबू इस बल्प का फ्यूज उड़ गया बाबू इन आखों से दिखाई नहीं देता अरे कोई वेरी मदद करो भाई तुम चाहते हो मैं तुम्हें अपनी आखे देदू अरे तुम्हारी आखे किड़नी लेके मैं क्या करूँगा मैं तो चिल्लर मांग रहा हूँ चिल्लर साल अभी खारी कहीं का जेब में एक रुपे नहीं है और सट वर्ट पहन के टाई लगा के घूम रहा है इन आखों की लाल टेन बूज गई है भाई पूलतो देदो वाव, what a beauty मेरी गाड़ी रेड लाइट पर भी नहीं रुखती पर तुझ जैसी लड़की को देखकर पता नहीं क्यों रुख जाती है यही इसकी weakness है मेरी भी एक weakness है तुम जैसी खुबसूरत लड़की को देखता हूँ तो इसे चुम लेने का मन करता है अगर मान गई तो एक नहीं तो दस लूँगा क्या बोलती है अच्छा जवाब था ये अब तो तेरे लिए दस किस भी कम पड़ेगी तूने तो मेरा दिल खुश कर दिया अब किस देने के लिए तयार हो जा अगर एक लड़की को उसकी मरजी के बेना चुएगा तो वो नाराज हो जाएगी लेकिन अगर उसके दिल को चुएगा तो तुझे कभी नहीं भूल पाएगी पीज देना बंद कर तू जानता नहीं मैं को नूँ तू भी नहीं जानता की मैं को नूँ तुम लोग इस हीरो से निप्टो, मैं इसे देखता हूँ कर दो, मैं अजाओ सकता हूँ तुम्हारे साथ भी एसा हो सकता है देख्यारों मारो इने खाँ बड़ा नइन wenn आप खाँ कर्या एक रख आप खाँ खाँ यह जोड़ु थैंक्स हाँ बाई कि अठ रुत देख नहीं तो तुझे प्यार हो जाएगा मैं जीत गया मैं पॉलिटिक से नहीं बल्कि अपने टैलेंट से जीता हूँ ये टैलेंट बेटे की शादी करवाने में यूज़ क्यों नहीं करता क्या का तुम्हें गवा की लड़ी तीने जर में चाहिए मैं शादिया कराता हूँ मुझे दलाल समझाया क्या फोन रख बे क्या हुआ समय ठीक नहीं चल रहा गया पर जल्साब का तो है ना मैं बैट सकता हूँ बैटो दल्ला बोल बोल के दिमाग खराब कर दिया लगता धंदा चीट करना पड़ेगा जर साब आप यह फोटो देखिए डिटल बता नाम पदमिनी एंडिया में पैदा होई अमरिका में पली बड़ी आस्ट्रेलिया में अरंग नाट्यम किया न्यूयर्क में कुछुपडी टोकियो में कथकली ब्राजिल में भरतनाट्यम और अगले महीने मलेशिया अब इसके डांस प्रोग्राम है बस मतलब पूरा समय स्टेज़ पर इस शादी के लिए समय है क्या वह आपने पती के साथ रहने के लिए समय निकालने की कोशिश करेगी कंडिसंस अप्लाइब अब यह कोण है मेरे कहने काम अब ये भी नहीं था कि उसके पास पहने लिए कपड़े भी ना ओ चलो फोटो अंधर रखो इस फोटो पर नोढ़ दालिए मिडल क्लास फैमली की है भाई आईयस आफिसर तीन कारे हैं बंजारा हिल्स में बहुत बड़ा बंगला शमशाद वाग में अंगुरों का बाग है और जुबली हिल्स में कब से collector है दस साल से सट सैलरी कितनी होगी कामशे कब 25,000 होगी एक साल की बचा कितना भूपे दस साल में उसके खर्चे लाख बचा दस लाख तीन कारे एक बंगले की कीमत हो गी तीन क्रोड़ और गारव की 25 लाख एक्सेट्रा एक्सेट्रा अब बताई सब कैसे वो कलेक्टर नहीं है करिप्टेड है यह पद्ब भूशन जैज ऐसी फैमली के साथ रिष्टा नहीं करेगा अरे सार उसके पास पैशे हो या नहों उससे आपको क्या लेना देना यह क्या है कोरा कागज यह क्या है काला धब्बा एक सफेद कागस पर क्लियर दिखाए दे रहा है इसी तरह लोग उनसे रिष्टा जोडने के बाद हमें भी गलत समझेंगे मेरी बहू ऐसी होनी चाहिए जिस पर मुझे गर्व हो उसकी योज़े से हमारा नाम खराब नहीं हो समझ गया ना समझ गया मैं अपना सारा ट्रांजेक्शन चेक सही करता हूँ थैंक्यू सर थैंक्यू स्टेट बैंक आफ इंडिया नाकोडा ब्रांच तेन सो रुपे का चेक दिया है और आटो बाड़ा लगेगा चार सो रुपेया मौड के रख लेता हूँ गरीबी में काम आएगा हाई डैट, हाई अंकल, हलो, ये आ, तेरे बारे में बात करनी है, मेरे बारे में, तेरे रिष्टे की बात करनी है, मेरे रिष्टे के बारे में, हाँ मा, आ रहा हूँ, ओंशी, ओंशी, बारे से बुलाया किसने, ग्रेट इसके, क्यो बेटा, जो बोला था ले आया ना, लि जाद नहीं बच्चन सर ने क्या बोला था, इसको यूज करने से, दिमाग कूल-कूल रहता है, और ये लीजिए, ट्याड़ी के लिए ड्राइफ्रूट, आप हस क्यों रहे हैं, आपने तो मुझे लाने को कहा था ना, मा तो मैं तो हस क्यों रहे हैं, भाया ने कोई जोक मारा वमशी, अगर तू इसकी जोड़ी लाता, तो काम आता ना, एक से मैं क्या करूँगी, ये क्या रहा है, किसका है ये, हाँ, ये उस लड़की का हुगा, मा, किस लड़की का, अरे मैंने उसे उठाया था, तो अगर आपने उस उठाया तो आगे की जिगा पिछे कैसे मा, एक लड़की को लड़के रिस्ते में छेड रहे थे, तो बस मैंने उसे बचाया, मा, इसे चुमके की तरह लटका लो, तो चुप कर, इसको तो पतानी कब अकल आएगी, मैं सच कह रहा हूँ मा, यकीन करो मेरा, अब बस भी कर, तेरे डाड़ी को इसके बारे में पता च है, हैंसम सार, दिखो न, दिखो न, दिखो न, दिखो न परदनी सार, ड्रीम कांस डू, हो मेरा, हाँ तुम ही मेरे दल बर यारा, लब मुझे कर न, मेरी जारे चां, जुप न रहना, मिरे काई बाक, फिर से न, हैंसम सार, देखो न, बस तुम्हे दुगी लवी सार, ड्रीम थांस्ट्रू ओ मेरा हो तुम ही मेरे दर बर यारा मैंने तू संद्गी में करती है तेरे नाम पे दे दे तू प्यारा मुझे थोड़ा सातो ले ले तू प्यार के मसे जा दो तू हुस्न का मेरे होगा तुछ पे मेरे सनम थोड़ा सातो है तो क्यो ना मुझे चाहे है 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 थोड़े तो दे दो पपिया या मुझे है है संसर देखो ना बस तुम्हे दूंगिला पिसारा ग्रीम थांस्ट्रू हो मेरा हाथ तुम ही मेरे दर बर यारा I'm in love, I'm in love with you I'm in love, I'm in love with you Love you मेरी दिल रुबा, प्यार तुम्हेरा देखके तुझको जानम पागल पागल हो गया बोलो मैं हूँ तेरा दिवाना प्यार तुम्हेरा प्रेम दिल में तेरे मेरे भी तो है यारा Hey, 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 the way to go, baby Hey, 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 तुझाने दाओ मेरा दिल क्या कहें Hey, hey, handsome, sana, देखको ना, बस तुम्हें तुम्हें की रभी साना Dream comes slow, oh, मेरा आ, तुम्हें मेरे दिल बर्यारा तो मुझे करना, मेरे जाने जान, चुपना रहता दिले का ये बोत प्रेशेता क्या हुआ अनन्दनी को चोड़ो ना जान जान? तभी मारी इतनी आगे बढ़ गई अभी अभी सौन कहतम किया था और तुम लोग आगे डिस्ट अब करने अच्छा, हेलमेट वाले ने जादू कर दी तो हम लोग डिस्ट अब लगने लगे अच्छा, ये बता, वो है कौन? नहीं मालूम जब जानती नहीं तो उससे प्यार कैसे कर सकती हो जैसे उससे नहीं मालूम कि मैं कौन हूँ पर फिर भी बचाया ना उसने मुझे अगर मैं उसका प्यार बनी तो वो मुझे कितना प्यार करेगा है ना जरा सोचो तो तो दूर की बात करने लगी अच्छ, पर येरिंग का है? अरे एक येरिंग के लिए इतना टिंशन क्यों ले रही है? वो सर्फ येरिंग नहीं थी, वो मेरी मा की निशानी थी अगर वो मुझे नहीं मिली, तो मेरे सारे घरवाले परेशान हो जाएंगे तो तो बड़ी मॉडरन बनती है ना, इतने संस्टिव है संस्टिव मत कहो, संटिमेंट कहो जब लड़ाई हो रही थी, शार वो वहीं गिर गई हो? मुझे लगता है यहां डुन्या से कोई फायदा नहीं, किसी लखी फेलो को मिल गई होगी? चला, तर बुझ खाते हैं मुझे पता है, तुम एरिंग ढून रहे हो ना मुझे सो रुपय दो, सब कुछ बताऊंगा मैं असल में अंदा नहीं हूँ इसके लिए सो रुपय लिए क्यों इससे ज़्यादा जानना है? अज़ा ठीक है, मॉर्निंग नाइन टू इलवन, इवनिंग फो टू सिक्स चिलर वा लोग लिए अंदा हूँ इससे अच्छा बिजनेस इंडिया में दूसरा नहीं है और खाली समय में रियल स्टेट का भी काम कर लेता हूँ दुनिया में रियल स्टेट से अच्छा कोई बिजनेस है यह नहीं मेरे पास 25 एकर जमीन है, तुम्हें चाहिए क्या? यह बात तो तुम वहां भी बता सकता था वहां बहुत सारे लोग थे कैसे बता देता मैं अंधा नहीं यह पता चल जाता तो मार मार के मेरे को लंगणा बना देते और तब असलियत में मेरे को भीग मांगनी पड़ती रियल स्टेट भी बंद करना पर हम उसे में काम करती हो ना हां करती हूं अगर यह तुम्हें कहीं नजर आया ना तो मुझे फोन कर देना इसे हमारा क्या फाइदा जो भी उसे ढूंड़ेगा मैं उसे एक सप्राइस गिफ्ट दोंगी इस लड़के को कहीं देखा है आपने इसने आपका पर्स चुराया क्या नहीं हां यह यह वो देख हलो तेरा हेलमेट वाला हिरो कहां बेगम पेट में कॉपी डे के पास उस पे नजर रखे रहना मैं आभी आती हूं लेट्स को चल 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 कहां गया वो कहां है वो पता नहीं कहां चल गया तुमने मुझे जूट बोला और इतनी दूर से मुझे बु दूली गई करेक्ट अरे वहां देख वहां ब्यूटी पालर है हम वहां तैयार हो सकते हैं और मेरा हीरो अब हीरो कुमार दूली बाद में डूंड लेंगे तु चल अभी विलकम माडम पेशियन अपको अपॉट्मेंट लेना माडम नहीं अभी करवाना है प्लीज वेट है डूंट मूँ डिजाइन खराब जाएगा तुम बहुत स्मूध ले टाइटू बनाते हैं अगे इस दन यह क्या इतनी जल्दी हो गया ओके बाई बाई चल ना उस डिजाइनर की बहुत डिमांड यह तुम लोग जाओ क्यों तुसाता है मन को तरसा है तुदधिय मेरा तेरा तन मुझे लल जाए तंदी को स्थाई यह जो भी चाहे यह तंदंदी नहीं तंदी नहीं तंदी चाहे अलो एस्क्यूज में स्टॉप द कामेश्ट्री लगता हो लड़की पढ़ के लागता है तुसके लग निये चल कलर मिसकर मैडम आप चाह पसंद करेंगी बिरिया नहीं मिलेगी क्या फेशियल कर बे मैडम स्पेशियल फेशियल के साथ सिविंग क्रिम फ्री है मैडम साधा स्मार्ट मत बन कच्च चबा जाओंगी समझ गयो चल जल दिकर मोटा कार किया कि एस मैडम हैर स्टाइल मेरे बस करते है मेडम है कह 경우 है हरों की कि के च τους हैं ह्लों वा सी तुम्हें द्यवानों की तरह टूंड रही हैं तुम्हें देवानों कि तुम्हें पता है किसलिए मेरी यरिंग के लिए हो तुम्हारी यरिंग मेरे पास ही है इन फैक्ट इसे लोटाने के लिए मैं तुम्हें ढूंड रहा था नो अब बिल्कुल सही जगह पर है मुझे बहुत दुख हो रहा था कि मैंने मां के निशानी खो दी लेकिन मां भी यही चाहती है वाट अरे कोई इसे समझाओ शी लाव्स यू अरे यार बम नहीं फटा टायर है यहां टायर भी फटता है तो बम की तरह फटता है चल उतर टायर बदलना है मुझे बदलना नहीं आता यार इसको भी यही फटना था क्या यह टायर भी तेरे बाप की उमर का है इससे भी पुराने लव स्टोरी तो आगे है वो क्या है ए उदर देख क्या भाईया फिर से रेट सिगनल तुम्हारी इतनी हिम्मत मैंने कहा ना मैं तुमसे प्यार करती हूँ ये स्टेपनी कौन है मैं स्टेपनी नहीं हूँ मैं इनकी बहन हूँ भाबी भाबी? लड़की आपसे प्यार करती है और आप इसे ना बोल रहे हैं कैसा है आप? भाबी, आप इन्हें बिल्कुल मत छोड़ना इनकी प्लस माइनस क्या है में सब आपको बताऊंगी अपना इमेल आइडी दे दो नंदिनी वमसी 2012 at yahoo.com वाउ, आपने अपना इमेल आइडी पे भाईया के नम पे रख लिया न? मैंने हर चीज में वमसी जोड़ दिया है चलना भाबी, बैठ के बात करते हैं फिर कभी चलूँगी, आज मेरा लास्ट एक्जाम है, बहुर लेट हो गया कल मिल सकते हैं? ओकी, all the best, भाबी थैंक्यू, बाई वमसी बाई भाबी, बाई, बाई चुपना, अब बैठेगी? हमारे एक्जाम्स कदम हो गए, अब हम अजाद है लगता है भाईया आए है, भाईया? भाईया? भाईया नहीं आए बेटा ये उनका दास भद्रा आया है अच्छा भाईया क्यों नहीं आए? ये फसल कटने का समय है, तो भाई का वहाँ रहना बहुत ज़रूरी है और कुछ समय बाद चुनाव होने वाले है न, उस पे भी ध्यान देना ज़रूरी है इसलिए मुझे बेज दिया ये वोटो किसका है? जॉन अबराहम, बॉलिवुड को बहुत बढ़ान बोर जॉन अबराहम हीरो होगा, तो सर्फ अपने घर का हमारे लिए सिर्फ एक ही हीरो है, और वो है भाई तुमें ऐसे पोस्ट कमरे में नहीं लगाने चाहिए भाई को ये सब पसंद नहीं, और भाई को जो पसंद है ना, वही करो तो ये फाल अपने दोस्तों में बाट दो और चलो मेरे साथ चाचा जी, अभी एक अगनी परिक्षा बाकी है, उसकी बात ही चलेंगे हम लोग अगनी परिक्षा, ये क्या होता बेटा? जैसे आपका इलेक्षन होता है, वैसे यहाँ सिलेक्षन पेपर होता है, यहाँ का महौल अभी बहुत गरम है तो ठीक है, बली को बुला लेते हैं बली को? क्यों? जो तुमारे खिलाफ होगा, वो गया चाचा जी, हम अपनी प्राब्लम सॉल्व कर लेंगे, आप जाईए, मैं भाईया से फोन पे बात कर लूँगी ठीक है अबे, जिन्दगी में तो कुछ करने पाया, इस सीडी के सारे टॉप पे तो पहुँचिया, इंजाए कर मोटे जान बची, यह लो तुम जाओ अब देख, कैसे टॉप में पहुच्छते है, आज रग रहा हूँ ए, कौन रहा है? हाई ओमाइगाट, तु यहाँ? मैं गॉट नहीं हूँ, मैं नंदिनी हूँ तु यहाँ क्यों आई? एक टूबलाइट, दूसरे टूबलाइट को कैसे फिक्स करी है? यह देख रही हूँ ए, तू नप मुझसे प्यार करते हूँ न तुझे यहाँ सबके सामने शर्म नहीं आ रही है? प्यार की आए तो सबके सामने क्या शर्माना? हमारी शादी परंपरा के हिसाब से होगी पर सुहाग रात तो पासनली होगी एक पागल, सब लोग हमें ही देख रहे हैं चल, नीचे उता देख तू सकते हैं, लेकिन सुन नहीं सकते न हलो, हो गया रहा है यहाँ पर तुझे दिखाई नहीं देता, सुसाइड सुसाइड, मुझे इस अफ़ते की ब्रेकिन न्यूस मिल गई, मसा आ गया हलो, टीवी नाइंटीन हाँ, ध्यान से सुनिये, मैं रिपोर्टर बंदरी बात कर रहा हूँ यहाँ बेगमपुरा में एक कपल सुसाइड करने की कोशिश कर रहा है, बहुत बड़ी ब्रेकिन न्यूस है अभी की ब्रेकिन न्यूस, बेगमपुरा में एक यंग कपल सुसाइड करने की कोशिश कर रहा है इसके बारे में हम और जानकारी प्राप्त करते हैं अपने संभात आता से बाप जी वहां की सिचुएशन क्या है यहां की सिचुएशन को समझ में नहीं आ रही है संध्या तुम्हें नहीं पता तो तुम भी वहां से उसाइट कर लो यह तुम कैसी बात कर रही हो संधिया अगर तुम्हारे समझ में नहीं आ रहा है तो हम दर्शकों को क्या दिखाएंगे जल्ले जनकारी भीज़ें ठैंक्यू संधिया प्यार किसी को किटनाप करके या धमकी देके नहीं होता है स्टेप बाइ स्टेप होता है यार एह स्टेप बाइ स्टेप ही तो यहां तक पहुची हूँ बताओ तुम इसे प्यार करते हो कि नहीं मेरे फादर एक टिपिकल कारक्टर है क्या मतलब वो यह रिष्टा कभी मंजूर नहीं करेंगे चुपचप साइड हो जाओ अगर मेरी बात नहीं मानि तो चुपचप साइड हो जाओंगी और सुपचप कर लो जाओगे एह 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 एँ और प्लीस, ऐसा अमत करो ओके तुम अपने घर का आड्रिस दो फिर मैं तुमारे डाडी को मैनेज कर लोगे तुम मैनेज करोगी ओके, एड्रिस लो नाइस बोई नमस्ते आउंटी सौरी हमारे पास साबुन डिटरजन सब कुछ है हमें कुछ नहीं चाहिए मैं उस टाइब की लगकी नहीं हूँ तो किस टाइब क्यों? ये वमसी का घर है न? हाँ, और मैं वमसी की ममी हूँ वमसी की मा इतनी यंग कैसे हो सकती है मुझे आपका आश्रवाद चाहिए सासुमा अरे बताओ तो तुम हो कौन? आश्रवाद दे दीजे ना सासुमा अहाँ, दिया, दिया ये मिठाई भी खा लेजी मिठाई? नहीं का सकती, मुझे शुगर है मैं जो बताने वाली हूँ, वो सुनकर आपसे शुगर लेवल डाउन हो जाएगा अच्छो बताओ, क्या बोलना चाहती हूँ मैं, मैं आपके बेटे वमसी से प्यार करती हूँ वमसी से प्यार करती हो? सुनिये जी मुझे आशिरवाद दीजे ससुर जी देखो मीडम, मेरे पेर पटने से कोई फायदा नहीं है मैं एरपोर्ट के पास वाली जगए नहीं करीदूँगा इसे प्लेन की आवास सेन नहीं होती अशिरवाद दो परिशान नहीं करेगी आशिरवाद दो अरे तुम बोल रही तो दे दे दा हूँ गौड ब्लेस यू ये किसलिए है? ये कहती है कि वमसी से प्यार करती है वमसी से? हलो, मैं मजाख नहीं कर रही हूँ तो फिर? वमने बेटे से पूछ लीजे हाँ ये वमसी ये है मेरा बेटा मैं सलमान खान नहीं रितिक रशन हूँ वाई आरी कॉलिंग मी? तुम इन मेडम को जानते हो प्लीस टर्न लेफ्ट एन अगें राइट आइड दो नो ये तुमारी गर्स्रेंड है तुम वेश्राली हो अगर समर हॉलिडीज में आती है तो मिलके आइस क्रीम खाते है बहुत मज़ा आता अभी इसको रोटीशन से टाइम ही नहीं मिलता सॉरी तुम कितने क्यूट हो और तुम भी उस वमसी से तो तुम बेटर हो लव सेंस भी है और क्यूट स्माइल भी है मेरा इमेल आइडी भी है क्रीश एड़ दरेट याहू डॉट कॉम बाई मेरे टच में रहना अच्छा तो उसे गलत पते भी बिजिया अब लगता है उस पागल से फीशा छूट जाएगा चाहल सी नहीं है क्या हुआ तेरी हवा क्यों निकल गई बस हो गया मुझे बेवकूफ बना कर तुम यहाँ पर पाटी कर रहे हो इसका बिल टू हांड़ेड से जादा नहीं आएगा ये वैल्यू है मेरे प्यार की वमशी सी बात ये है कि हाँ बताओ ना क्या बात है बेवली बहुत आपको बेवल रही है ये मुझे प्यार करता है और आप ये मुझे धोका दे रहा है ये देखिए उसका सबूत इसके डाड़ी बहुत स्ट्रिक्ट है वो जहां कहेंगे ये वहीं पर शादी करेगा बना शादी बिलकुल नहीं करेगा प्लीज ज़रा मेरी बात सुनो क्यों रहे? क्या कमी है मेरे में? क्या मेरा फिगर खराब है? माइ फेस इस अलसो अबाव आवरेज मेरी एजुकेशन भी अच्छी है और केची है? बता अभी के अभी डिसाइड करो नहीं तो इस लाइफ का चैप्टर क्लोज इससे तुम्हें नहीं मारूँगी अपने आपको मार दूँगी ये सब क्या है? देखो या तो तुम प्यार का सब के सामने इजहार करो वरना मैं सुसाइड कर लूँगी और मुझे इसका एक्स्प्रेनेशन भी देना नहीं पड़ेगा इससे या तो मैं कटूँगी या फिर वो केक ये क्या मजाक है? ये मजाक नहीं है मैं सच में अपनी जान ले लूँगी बोलो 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 ए ए ए ए रुको चाकू या प्यार ओके कल मंदिर आ जाना मैं अपना डिसिजन वहीं बताऊंगा अबे लगता है ये बहुत से सच्चा प्यार करती है ये क्या कर रहे हो? फोटो ले रहा हूँ फोटो लेने से पहले क्याप निकालो तुम्हारे सर का क्याप नहीं क्यामरा का क्याप अच्छा हो बता दी और अगर हो सके तो जिब भी बन कर लो वमसी मैं बहुत लखी हूँ भगवान मेरी हमेशा सुनते हैं मैं जो भी चाहती हूँ मुझे मिल जाते है चलो अब तुम्हें सर्प्राइस देता हूँ ये क्या है? तुम्हें नहीं पता मेरी ख्याल से इसे मंगल सुत्र कहते हैं आज हम दोनों शादी कर रहे हैं इतना शौक क्यो हो रही हूँ ओ इतनी सिंपल शादी हो रही है इसलिए डोंट वरी मैंने सारा इंतिजाम किया है जय माला तो रेडी है तुम्हें पर्टी है तुम्हें पर्टी है तुम्हें पर्सनेट के लिए रूम भी बुक है डेडी में न मंत्र भी ते आ रहे है शादी अभी? वो एक ड्राइवर की तरह तुम्हें मूवीज लेके जाएगा और पब्स लेके जाएगा सिम काट के लिए रिचार्ज करने वाला तुम्हारा ATS है वो एक जोकर की तरह तुम्हारी हर बात पे हंसे और हर जगह तुम्हारा पीछा करे इसे प्यार नहीं कहते नंदनी, यूथ में ये फैशन है, इसे प्यार समझना पांगलपन है बहुत हो गया, तुम जैसा सोचते हो, प्यार मेरे लिए फैशन नहीं है, और ना ही टाइम पास है जो प्यार शुरू हो और जाके शादी पे खतम हो, वो प्यार नहीं है सच्चा प्यार वो है जिसमें बड़ों का आशिरवार शामिल हो मेरे लिए साथ जन्मों के साथ को प्यार कहते है सच्चा प्यार क्या है ये हमें पता भी नहीं होता तब भी हमसे अनकंडिशनल प्यार करते हैं हमारे पैरंस अपने प्यार की जीत हासिल करने के लिए हमें अपनों से बड़ों का अपमान नहीं करना चाहिए बिल्कुल नहीं अगर मैंने अभी तुम्हारा दिया हुआ ये मंगल सुतर पहन लिया तो मेरे परिवार के लोग सर उठाकर जी नहीं पाएंगे मेरे माबाप नहीं है इसलिए मेरे भाई ने मुझे राज कुमारी की तरह बड़ा किया तुम मेरे दिल में हो वमशी लेकिन मेरे भाईया ही मेरे लिए सब कुछ है मुझे बच्पन में जो कुछ भी चाहिए होता था भाईया लाके देते थे मुझे उन्होंने वो भी दिया चो मुझे नहीं चाहिए था बदले में मैंने आज तक उन्हें कुछ भी नहीं दिया दादी मा मुझसे हमेशा कहती है कि वो मरने से पहले मेरी शादी देखना चाहती है और यही उनकी आखरे इच्छा भी है जैसे सब की होती है ऐसा क्यों कहते है तुम्हें पता है वंशी शादी सिर्फ मंगल सूत पहनाना नहीं है बलके जिन्देगी का महत्व पूर्ण आउसर है हमारे सर पर शादी का मंड़प हो या ना हो लेकिन परिवार वालों का आशिरवाद होना बहुत जरूरी है अगर हम अकेले भाग गये तो कोई कॉम्पेटिशन नहीं जीत लेंगे पबलिक के सामने स्टेडियम में भागेंगे वही होगा असली कॉम्पेटिशन अगर हम बड़ों के आशिरवाद के साथ शादी करें तो तभी प्यार की जीत होगी अगर अब भी तुम मुझ पर भरोसा नहीं करते तो मैं सब तुम पर छोड़ती हूँ ये लू अगर दुनिया की सभी लड़किया तुम्हारे जैसे सोचने लगी तो उनके माबाप हमेशा खुश रहेंगे और मेरी ये ही मनों कामना है कि हर लड़की तुम्हारे जैसे ही सोचे भगवान तुम्हें हमेशा खुश रखे आरती लेलो बेटा कल्यान हो मैंने तुम्हें यहां इसलिए बुलाया क्योंकि मैं तुमसे पीछा छुड़ाना चाहता था तुमने मुझे समझाया कि प्यार कोई खेल नहीं वो तो हमारी जिन्दगी का एक हिस्सा है मुझे तुम्हारी बाते और तुम्हारा मन दोनों से ही प्यार हो गया है जिन्दगी में पहली बार मुझे भी प्यार हुआ है मेरा यपी कर लो है प्रेम तुमसे ही अब तुम भी हां कहतो दिल है जवां हम भी जवां बाहो में तुम ले लग दूरे ना जाना दिल जो कहें सुन लो हम है जवां प्यारा समा I just wanna be close to you तुम मेरी हो अब तो सुनो हां दिल मेरा क्या कहें तुम मेरी हो तिल के सुनो ये दिल कहीं ना लगे ये तो मौसम भी कहता है चुपके से दिल में हो तुम बसी तुम बसी तुम बसी दिल में देखोगी ले भूल जाहत के मैं तो तुम पे ही मरने नगी हो अब मेरा यकी कर लो है प्रेम तुम से ही अब तुम भी हां कहता दिल है जवा हम ही जवा झाल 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 ऐसा लगे सारा जहाँ मेरे पैरों तले मैं चानू ना मेरे सनम कैसे हम तुम मिले तुम को देखे बिना दिल ये ना माने जब से हो तुम मिले तुम मिले तुम मिले चल बड़ी है मुभाबत की राहों पी तेरी बाहों में हमको तो जन्नत मिले मेरा यकी कर लो है प्रेम तुम से ही अब तुम भी हाँ कहतो दिल है जवाँ हम भी जवाँ इसका मतलब तुम्हारा प्यार सेंटिमेंट के चकर में फस्कर रहे गया दोनों परिवार नहीं मान रहे होंगे सही बोल रहा है यार इसे लिए तो सपोर्ट के लिए तुझे साथ लाया हूँ तुम चिंता मत करे यार मैं उसके भाई को मना लूँगा यह देख मैं लास एंजल्स का रेटान आजनी हूँ यह तो सिर्फ एक छोटा सा गाउं है तेरे प्यार को जरूर सफल बनाऊंगा ज़रा गाड़ी रोक हलो एक्स्क्यूज मी तुझे इंग्लीश नहीं आती होगी एई इदर रोक भूपती का घर किदर है क्यों बै ऐसे घुर रहा है भूपती का घर का मैं बता चाकू नहीं है रिए बदे तु बच गया अगर दुवारा भूपती के साथ भाया नहीं लगाए ना तो तेरी तो भूपती बोलत क्यों दिमाग घुम गया ना मेरा दिमाग कभी घुम नहीं सकता आरे तु मेरी चिन्टदा ज़रा भी मत कर लास अंजलेस में मेरी इतनी इज़त थे यह गाउँ वालों की क्या होका थे यार हलो ए भाई भूपती वहिया का घर कहा है बताएंगे लगता है और प्यार से बोलना पड़ेगा भूपती वहिया का घर कहा है बताएंगे वहिया क्या बोलना थे चीर दे तोके क्या हो बे अब तो घुंग गया होगा अब मेरी समझ में आ गया क्या आ गया भूपती का सिर्फ दबदबा ही नहीं है दूश्मन भी बहुत है उसके भूपती का नाम लेते हैं मुझे लेफ्ट राइट दोनों तरफ पड़ गए यार ये भूपती क्या बला है मुझे कोई बताएगा देवी मा मेरी बहन के मित्र आ रहें बस इतना करना कि उनके जाने तक यहां कोई लड़ाई ना हो बद्रा भाई छोटी के दोस्त अभी तक नहीं आये बाली स्टेशन लेने गया भाई दो घंटे हो गए कुछ भी गलत हुआना तो कोई नहीं बचेगा गुस्ता मत किजिए गुस्ता से टेंशन बढ़ती है टेंशन से सुगर बढ़ता है अगर ऐसा हुआ तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं किड़नी स्पेशलिस्ट हूँ यह बात सच है? तो तुझे भरोसा नहीं अगर उन्होंने माफ कर दिया तो जान से ज्यादा प्यार करने वाली इनकी छोटी बहन वह हमें नहीं छोड़ेगे भाई लगता है वो लोग आ गई सुनो बहना तुमारी दोस्त आ गई देखो तुम लोग मेरी बहन नंदिनी के दोस्त कितने सब भी है आखिर वो मेरी बहन है आव अंदर आओ ये लोग कौन है और कौन होगे भाईया शकल से ड्राइवर लग रहे है ड्राइवर? सामान अंदर लियाओ मैं सामान लेकर अंदर आओ हम लोग नंदिनी के फ्रेंड्स हैं तो तुम लोग कौन है हम इने आपका घर दिखाने लेकर आया थे मालिक हम इसी काऊगे है हम रामशी की बेटिया है चलते हैं मालिक संभाल के जाना धन्यवाद जी ये लोग ड्राइवर है ना मुझे लगा ये लड़की अनन्नी की दोस्थ होंगी सिटि में दोस्तों? लडके भी हो सकते हैं और लडकिया भी हो सकते हैं हाँ भाईया शहर में लड़के भी दोस्थ होते हैं आओना वंशी वंशी ये भाईया हेलो भाई सा व्हूपती राय आइम पांडू डिखने में तो तु पूरा मामू लगता है और अपने आपको पांडू बुलाता है तुम्हें पता नहीं मैं कितना त्यड़ा आदमी हूँ मुझे पता है वंशी मेरी भावी मेरी दाधी मा मेरी फैमली डॉक्टर बदर अंकल भाईया की राइट हैंड रंद आप दोनों क्या क्लास्मेट हैं हाँ नो आप सेवें यर सीनियर हाँ दिख रहा है तेरे चेहरे की जूरियां अच्छा तुम और नंदीनी क्लास्मेट्स हो नहीं ऐसा नहीं है एक्चली हम फ्रेंड्स हैं शेयर में क्या करते हो मेरा बहुत ही फेमस हैर स्टाइलिस है सिट मतलब मतलब ये ना बाल काड़ता है इससे क्या हो गया ये सब हुस्तिर है लगता है मुझे भी हसना पड़े तो तुम नाई हो एसा मत बोलिये जी ही इसे हेर स्टाइलिस्ट एक ही बात है ये भी तो बाल ही काड़ता है ना मैंने भी वही का ये बाल काड़ना भी एक इज़त का काम है ए समन्ना तुम कौन हो और किसके लिए काम करते हो तुमारे पिता जी किसके लिए काम करते थे आपके पिता जी के लिए और तुमारे पिता जी के पिता जी आपके दादा जी के लिए मुझे घुमाफिरा के बात करने के आदत नहीं है, सीधे मुद्धे पर आता हूँ यही, यही मुझे भी पसंद है मैं आपकी वहन से बहुत प्यार करता हूँ मेरी बहन को कौन प्यार नहीं करता मैं प्यार करता हूँ, मेरी बीवी प्यार करती है मेरी दादी, डॉक्टर, भद्रा, हवा, पानी, धर्ती, सारे गाउंवाले प्यार करते हैं लेकिन तुम्हारे मुझे यही बात सुनके, मुझे अच्छा नहीं लगा वो जो भी हमारा दामाद बनेगा, उसे यहां आकर हम सब का भरोसा जीतना होगा और एक बात और, अन्याय के खिलाफ लड़ने का मौका मिले तो मैदान से कभी भी पीट दिखा कर नहीं भागे वो इस लायक होना चाहिए कि मेरी जगा ले सके ये भी ज़रूरी है कि वो मेरे लोगों को अपना ही समझे मुझे ऐसा दामाद चाहिए, तुम्हारे जैसा नहीं समझ गए ना? गाओं में घुचते ही समझ गया था क्या समझ गए थे? अब हमें जॉगिंग के लिए जाना चाहिए मतलब? जॉगिंग, जॉगिंग मतलब शहर में लोगों के पास काम कम है तो वो सब लोग बहुत दूर तक दोड़ते हैं कोई उनका पीछा नहीं करता तब भी? क्या हुआ आप लोग इतना ज़्यादा हस रहे? वमशी ने कोई जोग किया क्या? हम हसना रोख ही नहीं पा रहे मजा किया है मुझे पहले से पता था आपको वमशी पसंद आएगा तुम जाकर खाना लगाओ बहन ठीक है भाईया खाना खाके रात की ट्रेन से निकल जाना अद्रा इनके टिकेट का इंतजाम करो टिकेट क्यों? इन्हें रास्ते के लिए कुछ पैसे भी दे देना चोटी ने कहा था तुम एक हफ्ते के लिए यहां रुकने वाले हो जी हाँ उसकी जबान का मतलब समझ लो कि मेरी ही जबान है फद्रा ये हमारे महमान है आउट हाउस में ठहरा दो इन्हें इन्हें गाह में रहने की बहुत खुजली है तू जी गरवाला है तुने भाई के सामने दिलेरी से कह दिया कि तूनकी बहन से प्यार करता है अच्छा लगा मुझे यहां हर कोई लीड हीरो की तरह डायलोग क्यों मारते रहता है इस चाकू का और मेरा बहुत गहरा रिष्टा है अब ऐसा कौन सा रिष्टा है ब्रा तू इस चाकू के बारे में कुछ जानता है क्या आप सिर्फ इस चाकू के बारे में जानते हैं मैं तो बहुत सारे चाकू के बारे में जानता हूं ब्रा पहुत सस्पेंस है ये मत पूछना ब्रा का मतलब क्या होता है ब्रदर आपने अभी मुझे क्या बुलाया ब्रदर हाँ अमेरिका में इसे ब्रा कहते है ओहो बहुत ठक गए होगे ना ब्रा क्या हो अब बैं नंदिनी बेहन के दोस्तों के लिए रेलवे स्टेशन गया था तभी मैंने देखा कि वहां वेंकट रेड़ी के आदमी आ गए हैं मैंने उन्हें मार मार के भगा दिया लड़किया नहीं आई भाई वो लड़कियों की जगा लड़किया है बली बली अब ये कैसा नाम है जैसे गाओं में बकरियों की बली दी जाती है वैसे ही हमारा बली है ये भाई के लिए जान दे सकता है और जान ले भी सकता है अगर भाई ने कहा तो तुम्हें मार सकता ह लेकिन ये तो बल्ली निकली, पूरे इंडिया में तुझे प्यार करने के लिए यही लड़की मिली थी, क्या? इसमें ऐसी क्या कास बात है? अबे सुन, अपनी सलामत ही चाद है तो उसके खिलाफ बोलना बंद कर पिर अपने भाई से ऐसा क्यों नहीं कहा? भाईया, मैं इनसे प्यार करती हूँ, ऐसा क्या सकती थी ना? अरे कóई लड़की अपने घर वालों को कहेगी कि वो किशी से प्यार करती है, मैंने इसे खिर पे बलाए, मैं इसे शादी करना चाथी यही कहने तो हम यहां आए हैं तुमने उसे कहा तो रियक्षन देखा ना उनलोगों का कल्चर कैसा है देखा बाई लोग है बाई लोग और एक अदमी शाक को दिखा कर उसे अपना रिष्टा बता रहा था अर दूसरा हमें मारने की धमकी दे रहा था अगर मैंने अपना ट्रीगर दबाया तो एक ही बूलेट में तीनों का सफाया हो जाएगा हमें इन से उलजनाने चाहिए चल भाग चलते है बगवास बंद करना और यह बैग अंदर रख मतलब अलमारी के अंदर रखना क्या रे क्या मत तो चेरे से बेवकूफ लगती हूँ हाँ हम लोगों में कल्चर नहीं है अगर ये बात मेरे भाई ने सुन ली न तो तुम्हारा सर तुम्हारे हाथ में होगा यह सब तो ठीक है पर तुम इस गेट अप में कैसे यहाँ ऐसे ही रहना पड़ता है अच्छा ये बताओ मेरे भाईया कैसे लगे तुम्हें ओ नौ मैंने तो सोचा ही नहीं था सोचा था कोई किसार मिसान होगी आराम से सब को समभाल लूगा पर तुमने बताया नहीं कि इतनी स्ट्रिक्ट होंगे बताती तो मज़ा नहीं आता तुम्हारी हिम्मत देखना चाहते थी अच्छा अब देखना नहीं तो जबान जल जाएगी अगर हम लोग उदर मुग करके इतना भाग रहे होते ना तो अपताक अपने गाउं पहुंच गया होते तेरे प्यार में हमें मुसीबत में डाल दिया इस गाउं में नो डायलोग, नो सेंटिमेंट सिर्फ लोगों को कैसे मारा जाता है यही सब जानते हैं यार यह भगवान, हमें देखकर इस गाउं की लोग भी जाओगी करने के लिए आ गए सब लोग सांट की तरह दिखते हैं ना निकाल अब इस चेन खोलने के लिए निकाहा ओ चल तू जीब खोल लगता है गाउं में नए हो अपनी चेन ब्रेसलेट जो कुछ भी निकालो निकाल भे एक क्या कर रहे क्यों रहे अमेरिका के माइक चैसन को जानता है क्या वो बॉक्सिंग चैंपियन नहीं हो रहे तुम लोग रहे कितने लोगों को देखता हूं अब मारने वाला हूं बचना है तो भाग लो वन तो और चल भाग रहे जल्दी निकल लिए अब चौड़ दो मुझे चौड़ दो मुझे बत पारो तो निकाल भे दे जल्दी दे इसके पास चाको एक तो मार डालेगा तो यह तेरे आत में क्या है वो भी दे यह मैं नहीं दूगा तो यह ता है कि नहीं नहीं यह जल्दी दे अरे मेरे परस में कुछ नहीं है उस रिंग की किमत एक करोर रुपए है अरे मुझे मिल गया एए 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 मैं इस जदे को समालता हूँ तू जाहूं लोग को दो जा आ रहा रहा हूँ अरे तूट के उँगी अभे है तूझे शुच पड़े ना थाना सथ ना रहे है जल्वास आपकले रूख अर्ण आ advancing जलते दे जान से मार दालूगा यह लोग कहां से आ गए अरे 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 क्या अरे अरे सär मैं दर्द हुरा है क्या मार दूगा मैं क्यूं मार कहूं । मैं तुम लोगों को समझ नहीं पा रहा हूँ । अरे इतने सालों में मुझे नहीं समझ भा है तो फिर यह तो न everybody तुछ चुप हो जा नहीं तो तेरी चमड़ी उदेड के रख दूँगा इस वेंकर रेड़ी को कोई जंडू ब्योकूफ नहीं बना सकता समझा अच्छा कल तुम दोनों भूपती के घर में आया थे मुझे ऐसा लगा भूपती ने तुम दोनों को मुझे मारने के लिए यहा के मार अब इने देख कितने प्यारे बच्चे करता है यह भूपति की ज formerly been करता है यह जिए खत्र नहीं होती है उसके वेएन का हाथ मांगने भूपति के घर गया वो पती के लोगूने तुम दोनों पघलों पर हमला क्यु किया उन्हें हमारा रिष्टा मंजूर नहीं है ठीक है ठीक है अभे तो काम क्या करता है में हेर स्टाइलिस अच्छा ये कंप्वूटर पर काम करता होगा मतलब नहुआ जी जादी इसका मतलब संगीत के बारे में कुछ नहीं जानते अबे तु चुप कर बे, मुझे लगता था सारे नई तेरे जैसे घदे दिखते होंगे, जिन्दगी में पहली बार मैंने हिरो जैसा नई देखा है, जैसा ही तुने कहा, तु भूपती के बेहन से प्यार करता है, ऐसा लगा किसी ने मेरे कान में अमरिक डाल दिया, भले आने मैं माना इन लोगों को खाना वाना किलाओ, आपको बतानी की जरूरत नहीं, इनको देख लिया, तभी मैंने सब तयार कर लिया, कोई बात नहीं, और तो को इतना तेज नहीं होना चाहिए, जाओ, लेकर जाओ इनको अंदर, बीबी है, तुमें क्या लगा इनकी बेटी है, इतनी शर्मानी की कोई बात नहीं है, चलो अंदर जाओ, इनने अंदर लेकर जाओ, ये लोग हमारे लिए चाकू का काम करेंगे, जैसे पानी के बकेट में बम रखा हो, और वो फूर्ट नहीं सकता, जब जरूरत होगी इनका इस्तमाल करेंगे, मैं सब समझ गया, अगर हम हमारी पारटी के किसी आदमी ने भूपती की बेहन से शादी कर ली तो भूपती डूप मरेगा, तुम लोगों ने उससे मार खाई और फिर उन लोगों को वेंकट रड़ी के बाले कर दिया, चल बाली, बद्रा, ये बताओ कहा जा रहे हो तुम, भाई, हमने इनसे कहा था क वंशी और पांडू को मार कर गाओं के बार फैक दो, लेकिन ये खोदी पिटकर आ गए, बाहर निकालने को किसने कहा था, मैंने भाई, तुमने, मैंने सोचा चोटी सी बात के लिए आपको क्यों परशाद कर आओ, वो हमारे महमान है, मेरी बेहन ने उन्हें आ एक अफता करने के लिए बुलाया है, हम उन्हें मार कर वेंकर ट्रेडी के हवाले कैसे कर सकते हैं, अगर उसे पता चल गया, वो हमारी लोग है, वो उन्हें छोड़ेगा नहीं, जाओ उन्हें लेकर आओ, अगर उन दोनों को कुछ भी हुआ तो, बुद मारिंग, क्या हुआ, सब लो उन्हें सुनाया कि रेडडी के आदमी तुम्हें बांद के ले गए और तुम्हें बहुत पीटा, यहां मारा और फिर बहां लेके गए, हम दोनों के इजज़त से ले गए, उपमा खिलाया, और चिकल चिली भी खिलाया, आप परोस कर, उन्होंने हमें बताया, तो आपके बहन की शादी कराने की स्थिति में नहीं है, आपकी माली हालत बहुत ही खराब है, मो बंकर, शादी का खर्चा उठाने के लिए वो लोग तयार है, मेरी बहन की शादी का खर्च उठाएंगे, तो आप ही शादी करवाएंगे, रिलेक्स, यह दोनों रसी बम के लाइक नही शादी की शानाईया इस घर में बजने वाली है जल्दी इस घर में डम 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 शादी का बेंड बजेगा हरियोम हरियो और वो बहुत बड़ी शादी होगी बहुत लोग खाना खाएंगे बहुत धुम नामत शादी होगी दस पीडियों तक गाहँ वाले इस शादी के बारे में बाते करते रहेंगे मेरे होने वाले साले के बारे में बताओ वो तो वाग होगा उसको कोई पकड़ नहीं पाएगा वो डॉन कामिता बच्चन होगा फिर वाई बात बाई को फिल्मी हीरो लोगों के बारे में मत बता घर के दमाद के बारे में बता दमाद के है वो तो तलवारों से खेलने वाला होगा जहां से आप सोच रहें वो वहां से नहीं आएगा वो कहीं और से आएगा बस इतना काफी है चाहिए आप बेली थोड़ा आनाज देदो मालिक आपकी जै हो हर्योम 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 हजरा, मेरे साले को बुलवाओ मैं यही बात कब से तेरे मुझे सुनना चाहती थी वमशी, तुमने क्या बताया था शेहर में क्या करते हो? हेर स्टाइलिस्ट जो भी है, मेरी छोटी बेहन को अच्छी तरह तयार करो उसका होने वाला पती आ रहा है बेटा, नंदीनी के बाल तो चिडिया की घोसली की तरह दिख रहे हैं दादी वा, आप चुप रही है, आप नहीं समझेंगी मैं इसलिए पूछ रही हूँ, इसके दुकान में ऐसे ग्राहक आते होंगे ना दुकान? मतलब वो, जहां तुम ये सब काम करते होगे, दुकान ओ, अच्छा, हाँ आते आते हैं रोज तुम सोदोसो कमाल लेते होंगे ना अगर ये सोदोसो नहीं कमाएगा, तो शहर में इसका गुजारा कैसे होगा दादी, मैंने कहा न जाओ यहां से हे भगवाद, मैं जा तो रही हूँ, गुसा क्यों हो रही है देखो बेटा, इसे जल्दी से तयार करके नीचे लियाओ, मैं चलती हूँ हसी आ रही है न, हसो, मैं बहुत सुंदर लग रही हूँ न पागल हो तुम, मैं तुम्हें सुंदर किसी और के लिए नहीं बना रहा हूँ मैं तुम्हारी सुंदरता तुम्हारे घरवालों को दिखा रहा हूँ मैं दिखाना चाहता हूँ, कि मैं तुम्हारा कितना ख्याल रख सकता हूँ, इसलिए तैयार कर रहा हूँ तुम्हारा भाई चाहे किसी को भी तुम्हें देखाए, लेकिन एक चीज़ पक्की है, तुम्हें मंगल सूत्र तो सिर्फ मैं पहनाओँगा तुझे सा हसी नहीं है कोई भी सारी दुनिया है देखी आओ ना हम दिये नगालो नगले मैं कब से हूँ प्यासी मज़े मज़े करेंगे यहां सनम जरा यहां तो आजा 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 मीरा मीरा यह भी का भी का है तन इसे इसे तो छोले जबाँ प्रियतमा तरसा न मुझे मैं बदन छोलो ते रहां मिल के तुझे से ये वदन जर उठा मेरे हुम्दम अब रहेंगे ना दूर तुम से अब करेंगे हम प्यार तुम से अभी हमसे ना दूर रहना सदा हमसे तुम प्यार करना जार जार आ जल पर जल ये यू तल पिना जो तुम कुछ करना अब तुम हम तम हम साथ है यार तुम नहीं करना अब सरब कर प्यार हम से बस यही मांगू मैं अब से तेरे बीना अब ना जियेंगे लब से लब तुम से करेंगे प्रियतमा कुछ सा हसी नहीं है कोई भी सारी दुनिया है देखी आओ लब ये लगा लुड़ गये मैं कब से हूँ प्याजी मजे मजे करेंगे यहां सर्नम जरा यहां तु आजा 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 मीरा मीरा ये भीगा भीगा है तन इसे इसे तु छुड़े जरा चाने चाना तुम्हारी मूचे कमाल की है आप ही कहते हैं न भाईया मूचे मर्दों की शान अती है शाबभाश भाईया आपके लिए एक तोफा लाया हूँ तोफा ए अंदर ले क्यों ये लो भाईया आपके लिए तोफा वाह, एक इवार में सिर्धड़ से अलग एक इवार में तीन सर्धड़ से उड़ेंगे भईया ए बदी, इसे संभाल के रख दो ठीक है भई बैठो बहुत सुन्दर लग रही हो बेहन कहीं मेरी नजर न लग जाए बावा, कैसी लगी मेरी बेहन कैसी लगी ये भईया बहुत सुन्दर बिल्कुल एश्वर्य राय बावा हम बच्पन में साथ खेले हैं तुम मुझे अच्छे भी लगते थे लेकिन मैं तुमसे प्यार नहीं करते हूँ कम से कम तुम तो समझो भाईया, मैं नदनी को पसंद करता हूँ वो भी मुझे बहुत पसंद करती है काफी है शादी के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा अच्छा समुरत ताय करके मुझे खाबर कर देना बाबा, तुम आज रुक क्यों ने जाते नहीं भाईया, एक रेलवे कॉंट्रेक्ट लेने जाना है, फिर कभी रुकूंगा, चलता हूँ तुमने मुझे दिखाया कि मेरी बहन कितनी सुन्दर है तुम में काफी अच्छी हो गेता है शाबाश थैंक यू, मुझे एक चांस दीजे, मैं आपको भी बदल दूँगा मुझे भी मेरे भूपदी को भी थोड़ा सुन्दर बना दो, इसने आखरी बार पाउडर कब लगाया था पता नि तु बोल ना बोच जब आप अपनी बहन को सुन्दर देखना चाहते हैं, तो आप खुद क्यों यह सुन्दर दिख सकते हैं भाई, इस बच्चे को एक चांस दे के देखो ना भाई, मान जाओ ना भाई भाई, मान जाओ ना भाई इतनी सी बाप मान लो ना बोच पूरी हिरो की तरह दिखने वाले आपको मेरा वमसी हिंदी हिरो की तरह बना देगा सर नंदिनी, तुमने सबके सामने ऐसा क्यों कह दिया, कि बाबा तुम्हें पसंद नहीं तुम्हारे भाई ने, वो बात तो सब के सामने हस के टाल दी, लेकिन अंदर से वो बहुत दुखी है आपने तो कितने आसानी से समझा दिया कि भाईया कितने दुखी है, लेकिन आप मेरा दुख नहीं समझ रही मैं उसी सिलसले में तुमसे बात करने आई हूँ, तुम्हारे दिल में कौन है बताओ, क्या आप लोगों को पता नहीं है, कि मैं किसे चाहती हूँ, लेकिन फिर भी आप सब लोग चुप हैं, कारण भाईया, जब तक भाईया मेरे दिल की बात नहीं समझ पाते, तब तक मैं अभी उने कुछ नहीं बताऊंगी, देखते हैं क्या होता है, तुम लोग निकलो यहां से, क्या बोल रहा है तु, भाई को छोड़के नहीं जा सकते हूँ, अरे यहां को तमासा थोड़े ही हो रहा है, इन लोगों को निकालो यहां से, आपका फेशियल वाला चेरा इनको नहीं देखना चाहिए भी यहां, पद्रा, बाहर जाओ, एई चलो रहा है आसे, तुझे स्वेशल बोलना पड़ेगा क्या, अरे हम साथ पूष्टों से यही काम करते आ रहे हैं, अरे मैं यही देख रहा था कि तुम लोग कुछ अलक करने वाले हो, तुम लोग को अलक करन यह क्या है, यह खीरा है, यह आपकी आँखों को ठंडा रखेगा, अच्छा होता है, खीरा आँखों के लिए अच्छा होता है, मुझे थोड़ा सा देना है, मैंने का शीशा तु फोटो दिखा रहा है, यह किसी का फोटो नहीं है, यह तो आप ही है, मैं हूँ पकड़ता हूं भाई, मैं जब भी शीशा देखता हूं बहुत गुस्सा आता है, रिलेक्स, रिलेक्स, सब कुछ हमारे भले के लिए ही होता है, वैसे एक बात बताओं, आप पहले से ज्यादा अच्छे लग रहे हैं, क्या कहा, मेरी उन मूचों के बगएर भी, पहले आप बड़ी-बड़ी मूचों के साथ जादूगर दिखते थे, लेकिन इन छोटी मूचों में एकदम हीरो दिखते हैं, आप मुझे दिलासा दे रहे हैं, डॉक्टर, पर वो लोग इस गाह में कभी नहीं रह सकते, रिलेक्स, रिलेक्स, आपने सिर्फ अपने बाली खोये हैं, आप नहीं चाहेंगे, तो भी वो वापस आजाएंगे, आप चिंता मत कीजिए, डॉक्टर, अगर वो मुझे मिल जाते, तो मैं उन्हें निम्बू की तरा नी चोड़ देता, भाया, आप जानते मैं आपको इस क्रिस्टाउस में क्यो लाया हूँ, मुझे पता है, बार गय तो सभांसी उड़ाएंगे, कह दिया, लेकिन ये बात एक दम सही नहीं, यहां की हर्याली देखिए, यहां की धूब देखिए, आप सब कुछ भूल जाएंगे, आप वहाँ देखिए, वो गिरगिट, इस डाल से उस डाल पर कुज़रा कितना अच्छा लग रहा है, मेरी म बूचें भी इसकी पूच के तरह थी, अरे यार इसको पिर यादा क्या, आप नारियल पानी पीजे, एब बाईया, एक नारियल दो, पीलो बईया, पीलो बईया, वो भूपती नहीं है, वो भूपती है, हां, वोपती नहीं हो, मै, वोपती हो, मै, वोपती हो, मै, अच्छें नहीं है, या रखेर को अब भीलो मै, ए आव नहीं है, रखेर के नारिया, कर दिफ़utan सुपद दफ़ पती है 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 मुझे चोड़ो भाई मैं कुछ बताना चाहता हूं वो लोग आपके साले को मारे का प्लान मना रहे हैं भाई अाए बतान से तो चाहता है वितने काए में वो बतान से करते दो क्याओं तो क्या है Ro ip करते की क Tryrijा करे भंब १११११११११११격 १११ excitement १११॥ कर दो, कुपी! कर दो! अब अब जा अब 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 आज गया आज चलिए होस्पिटल ज़से नहीं रहने दो आपका खुन बह रहा है मैं बच्पन से नंदिनी को चाहता था लेकिन वो तुम से प्यार करती है ये जान कर मैं तुम्हें जान से मार देना चाहता था लेकिन तुमने मेरी जान बचाई नंदनी के लिए तुम बिल्कुल सही हो नंदनी का ख्याल रखना चल भाई इसी ने बाबा को मारने की कोशिश की यही है वो अगर कल तक वेंकर ट्रेडी ने मेरे पैर नहीं पकड़े तो इसका सिर उसके घर के बाहर टांग दूँगा चल चल तेरी दूप देवी मा आज मैं आपको एक बली चड़ाऊंगा ले कि आओ उसे भाई वो हमारी कैद से भाग या भाई पर वो भाग कैसे गया उसे मैंने ही हां से भागाया मुझे डर था आप उसे मार देंगे तुमने है यह तुम्हारी बहुत अच्छी किस्मत है कि तुम साथ दिनों तक हमारे महमान बनकर यहां पर रहें आज की बाद सात्मा दिन खतम शाम होने से पहले निकल जाओ नहीं गए तो सिर्क काट दूँगा तुम्हारा अब मेरी बात सुनो तुमने मेरे दुश्मन की जान बचाई है तुम कभी मेरे परिवार का हिस्सा नहीं बन सकते निकला बस एक बात कहनी है यहां गाम के लोग आपकी बात सुनते होंगे लेकिन वो जो फैसला लेता है उसको कोई नहीं मिटा सकता और उसने कहा है कि नंदनी अगर आप किसी को दिल से चाहते हैं तो वो आपको मिलकर ही रहती है देखो बेटी हाल लड़की के माबाप हमेशा तीन आउसरों का ही इंतजार करते हैं उसके जनम होने का बड़ा होने का और शादी बेटी अपनी शादी के लिए अपने भाई की ही बात सुनो मेरा भूपती हमेशा तुम्हारा भलाई सोचता है मैं तुम्हे और तुम्हारे भाई को बहुत अच्छी तरह से जानते हूँ जिस दिन से मैं इस घर में आई हूँ उन्होंने मुझे तुम्हें सौंपते हुए कहा था कि मैं तुम्हें बेटी की तरह संभालूं कुछ जिमेदायों के लिए कुछ त्याक करना पड़ता है एक लड़की को बहुत से समझोते करने पड़ते हैं अगर तुम अपने भाई को खुश देखना चाहती हो तो तुम्हें भी खुश रहना होगा तुम्हारे भाई इस गाउं के लोगों के साथ न्याय करते हैं तुम्हारे साथ अन्याय कैसे करेंगे बरुसा रखो अरे इस दलदल से बाहर निकल यार और खुशी से रह तेख मैं कितना ज़्यादा खुश हूँ अगर तुझे खुश रहना है तो इस दलदल से बस कर कितनी बगबग करेगा मैं नंदनी के बारे में सोच रहा हूँ उसके बारे में मत सोच उसका भाई तुझे काट डालेगा आप बंदूग लेके क्यों बैठे हैं नहीं छड़ूंगा सुनिये जी वेंकटेश ने कहा है कि गन्ने के ट्रैक्टर शाम की पुझा के लिए यहां आ जाएंगे ओ ठीक है नंदनी अंदर ही है जाकर देख लीजिए नंदनी आओ भाईया देखिए मैंने वो सब कुछ बनाया जो आपको पसंद है क्या तुम आजकल इसलिए उदास रहती हो कि मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी मैं चाहती हूँ आप खुश रहें तुम भले ही अपना दर्द छुपाने की चाहे जितनी मर्जि कोशिश करो पर मुझसे कैसे चुपाओगी आप वंशी को पसंद नहीं करते यह आपकी मर्जी है मैं वंशी को पसंद करती हूँ यह मेरी मर्जी है हम दोनों की मर्जी कभी ना कभी तो एक होगी न यह तुमने सच कहा अरे यह हमारे खून में है एक बार जो हम फैसला लेंगे, वो हमारे लिए आखरी फैसला होगा, आखरी अगर हम किसी को दिल से चाते हैं, तो वो हमें जरूर मिलता है कितनी गर्मी है या, मुझे बार-बार टॉले जाना पढ़ रहा है यह ठीक तो नहीं है, पर ऐसे काम चला सकीते हैं, थोका काला है, लेकिन चल जई इस गाव में गुंड़े ही नहीं, इस तरह के लोग भी रहते हैं क्या यह बगवाद, तो गन्ये के टेक्टर में जो बम है, वो पूटेगा ना बिलकुल डाउट नहीं है, जैसे ही बूपती गन्ना खीचेगा, वो फढ़ जाएगा आदे गन्टे में बैंगलोर की ट्रेन है, तू निकल जा, और तुम मुझे कुछ नहीं होगा, तू निकल भाई, यह पहली फासल है, यदि आप हमेशा की तरह एक गन्ना खीचेंगे, तो हम यह फासल मंडी में भेज सकते हैं इस बार मैं नहीं की चूंगा, इस काम के लिए मेरी बेहन के हाथ सब सशोब है जानती हूँ, तुमारे बेहन तुम्हें बहुत प्यारी है, लेकिन सालों से यह काम घर का मुख्या ही करता आया है, यह प्रथा बदल नहीं सकती, तुम्हें ही करना होगा हाँ भाईया, आप ही जाए मुझे ही करना होगा, ठीक है भूपती तुमने खत्रा मोल क्यों लिया, नंदिनी के लिए तो नहीं मैं नहीं चाहता था कि गाउंवाले अपना भगवान खोदे अगर मैं मर जाता तो तुम्हारे रास्ते का कांटा साफ हो जाता ना अगर मुझे आपके बहन मिल गई, तो मेरी जिन्दगी सबर जाएगी लेकिन अगर आप जिन्दा रहे, तो गाउंवालों की जिन्दगी सबर जाएगी मैं चलता खुद के बजाए तुमने मेरे लोगों के बारे में सोचा यही, यही बात पसंद आई तुम इस गाउं के दामाद बनने के लाइक हो पर इसमें तुम्हारी कोई बड़ाई नहीं मेरी बेहन की है, दंदने तुम्हारी पसंद बहुत अच्छी है सही में जोड़ी चमे की, अब तुम्हारी की पुरी होंगी यह तुम आए, अब मेरे दिल की देखो कैसी प्यारी देखे है यह रानी पर यूकी लगी यह राचा राणी की है देखो, जोड़ी जमी कैसी देखी नहीं है ऐसी प्यारी जोड़ी करीपे भी हाँ, सही में जोड़ी चमे की, अब तुम दो रुकी पुरी होंगी यह दुआए, अब मेरे दिल की अब तुम आरणी के में जोड़ी यह ए्वाणी की, अब प्यारी जोड़ी जोड़ी सभ़ी जोड़ी तेरे घरवालों ने सच को जाना, अपना मिलना हुआ सपनी तो सारे सच हो रहे हैं, यार का गुशन खेला है दिलों का ये तो रिष्टा, जन्मों से ये जुड़ा है नहीं अपना मस चलता, इसे चोड़े उपर वाला देखो राजा रानिकी है देखो जोड़ी जमी कैसी, देखी नहीं है ऐसी प्यारी जोड़ी कहीं पेवी सच कहते हैं बेटी हैं जैसे उड़ती चिड़ियां यहां कहना है मेरा दिल ना दुखाना, ये तो है मेरी जान ये तो है देख लो आकन की दुल से, खुशियां इसकी ही तो दम से हैं मिलती ये छोड़े के जब विदा मन जाएगी, तन से निकल जाएगी जान सबकी नहीं बात ऐसे करना, आखों को नम न करना, सुनने सदा मेरी तो इसको हम दिल में रखेंगे हतम, राचरा निकी है देखो जोड़ी जमी कैसी, देखी नहीं है ऐसी प्यारी जोड़ी कहीं बेबी सही में जोड़ी जा मेरी, अब तुन दो रुकी पुरी होंगी ये दुआएगे अब मेरे दिल की देखो कैसी प्यारी दिखे है ये, राचरा निकी है देखो जोड़ी जमी कैसी, देखी नहीं है ऐसी प्यारी जोड़ी कहीं बेबी अब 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 अब, क्या ठुकाई की है जिस हाथ से मैं कैची बगड़ के बाल काटता हूँ, उन्होंने इसके उसी हाथ को तोड़ दिया मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, मैं तो ये सोच रहा हूँ कि आगे क्या होगा जो होना है वो तो होगा, आप रोग ने सकते हैं वो आ रहा है अबे कौन है, कौन आ रहा है, तेलंगाना तेलंगाना आएगा तो कोस्टल भी आएगा, कोस्टल आया तो रॉयल सिम्मा भी आएगा मैं चिंता क्यों करूँ जिजा जी आप वो क्या समझ में नहीं आ रहा उस वमसी की राशी मुझे पता है पर इस राशी का क्या करूँ दर के मारे विरिशप राशी के पसी ने निकल रहे हैं इसका मतलब वो सिंग राशी का होगा तू चूप रहेगा कि जान से मार दू ने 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 अच्छा प ने तुम्हें और तोर बच्चों को मार निकली नहीं करता हूं अब वह भूपती घाल शेर की तरफ घूम रहा है तो क्या हम लोग साप की तरह बिल में घुज जाए जी जाओ समय आएगा तब फन निकाल कर उसे डस लेंगे बिल में सीलिंग फेल लगा लेना कर भी बहुत श्रीमान जी यह क्या आप शेर जैसे दिखते थे अब बिल्ली जैसे दिखने लगे अरे वह सब भगवास शोड़िए जल्दी से हमारे साब का भुष्ष बताईए बताता हूं इनका भी भविष और आपका भी मेरा भविष्ष बताने की कोई जरुरत नहीं है साब का बता दूसरों के खेत आपके नाम हो जाएंगी सर्मान आपको एक नई चडिया मिलने माली है आपकी जिंदगी में नई चडिया सच में यह अभी की चिडिया से तो अंडे निकल बानी पा रहें दूसरी चिडिया अला कि क्या कर आखएँ कुछ करणा पड़ेगा कितने बार बोला तुझे बीज में मत बोला कर बाहर के लोगों के सामने मेरा कच्रा हो जाएगा चीडिया के बारे में छोड़ दीजे गुरू जी पॉलिटिक्स के बारे में कुछ बताईए इस साल मंत्री आप ही बनेंगे गुरुजी कितने साल होगे, किसीने मुझसे ये बात कहीं नहीं ए सरसुदी, मेरी बात सुन, तोड़ी चीनी लेकर आना मैं इनका मुझ चीनी से बढ़ दूँगा इनका चीनी से क्या होगा, शराब की पूरी बोतल दे दो स्वरक की अपसरा यहां पे, फूलों के साथ सजीवी, ये लड़की है कि बिजली, इसे में ले जाओ क्या ए गुरुजी बैठ जा, बैठ जा, मेरा भविश्य बता, चल तो अंदर जा स्रिमान, इसको अपने साथ बिठाईए, परवतों के देता खोशो के आशिरवाद देंगे अरे पुजारी जी, इनकी जिनता छोड़िए, अभी इनका भविश्य बताईए, चल जा स्रिमान, ताज तो आपका है, गद्धी उसको मिलेगी किसे? आप जीतेगे, लेकिन वह हारेगा नहीं, यह तो वैसा ही हो रहा है, जैसे शादी आपकी हुई स्वाग्राज को मनाए, मैं अची बास सुनना चाहता हूं, तुम लोग क्या बखवास कर रहे हो, मेरा भविश्य बताना छोड़ो, मुझे उस भूपती का भविश्य बताओ अरे आप इससे क्या बूच रहे हैं, मैं ही बता देता हूं, आप अगर यहां हार गए तो वह वहां जीत जाएगा, सत्य बचन स्रिमान, परवत के देउताओं की किसा, बाड में गए तुमारे परवत देउता, मेरी भलाई इसमें है, तो वेंका ट्रेटी भगवान की भी नहीं सुनेगा, यह ले चल भाग, क्या समझाओं मैं हेमा हो जया हो, श्री हो कोई भी हो, हरा बांका जा रहे हो, स्रीमती जी से पुरानी साडी मांगना चाता हूं, पुरानी साडी क्यों जो पेन रखिये भी ले जा, अबे निकल जाए हांते चल, हरा यह बंद रखू या कभी सोईंगे नहीं, क्या हुआ दादी, वहाँ देखो, इसे क्या हुआ, हालो, लोग ऐसी उदासी शादी के बाद दिखाते हैं, तो मभी से ही, बताओ हुआ क्या, आप सब तो अब बहुत खुश हो ना, तो, खुश नहीं होना चाहिए, ऐसी बत नहीं है, मुझे आपको मनाने में काफी समय लग गया, लेकिन मेरे पिता जी को मनाना बहुत ही मुश्किल काम है, वमशी, तुम अब अकेले नहीं हो, मैं अभी तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारे पिता जी आखिर करते क्या हैं, वो हाई कोट में जच थे, अरे पहले क्यों नहीं बताया, मेरा काम आसान हो गया, न्याय और अन्याय के बारे में उनमें ज़्यादा समझ होगी, वो तुम्हारे प्यार के साथ जरूर न्याय करेंगे, मैं तुम्हें जबान देता हूँ, ये होके रहेगा, भाई आप तो मान गए, मगर इसकी पिता जी नहीं माने तब, अगर पिता जी नहीं माने तो इसकी मा को मनाऊंगा, क्या हुआ, कब तक तु ऐसे लड़कियों की तस्वीर देखता रहेगा, जब तक मेरे बेटे की शादी नहीं हो जाती तब तक, तुमने कहा था कि वो दोस्त की शादी में गया है, वापस आ गया ह जब अपने हाथ दिखाओ, पर बताओगी क्या है, बोला ना हाथ दिखाओ, मजाग बन करो भाईया, मैं चाहती हूँ हर जदमें तुम ही मेरे भाई बनो, सच में या पैसो के लिए, ओ भाईया, मेरे प्यारे भाईया, चलो पैसे जल्दी निकालो, यह निकालो, यह सुर क क्यों पिकड़ गया, देखो नमातमा गांदी कितने उदास दिख रहे है, अच्छा बड़े फ्रेम वाले गांदी ची यह, यह लो, देखो ने इस नोट में गांदी ची कितने खुश दिखाई दे रहे है, सच में, थैंक्यू, आपका काम हर्म, अब आप निकलो, अगर यह इतेवार हर महीने आए तो मेरा मनी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, इन दुनों के प्यार को देखके दिल को सुकून मिलता है, अंकल, हाई अंकल, कम, कम, what a pleasant surprise, मैं अकेली नहीं आई हूँ, हैंसम कहा है, वो अपने रूम में है, कम, क्या हूँ अंकल, ऐसे क्यों देख नहीं बेटी, अभी फोटो में देखा था, सामने देखके सौक हो गए, मैं वमशी को शौक देने ही आई हूँ, अंकल, चार नमर वाली लड़की भी आएगी, हाई अंकल, मुझे क्यों नहीं बता है कि तुम भी आ रही हूँ, जिससे मिलने आई हूँ, उसे भी पता नहीं है, यह क्या हो रहा है, यह चारो लड़किया एक साथ क्यों आई, यह चारो लड़किया और सबको एक ही लड़का चाहिए, ना सता मेरे दिल मेर मुझ दोई, हम मिले और सपनों में हाँ खोई, पासला हम ये मौका नखोई, वो ही गर्चो दिल मेर देरे होई, आचकर में तु मेरे सरा, देखो लिए तन्हे मस्ती भरा, मिरे अंदर मरम शोला मरा, पिनाच्यों मुझ के सारे, आचकर मुझ के मस्ती जारे, आचकर मुझ के सारे, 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 आचकर हुआ मेरे इस बतन को चुले को तर से ये दुनिया मैं तेरी प्यार की प्यासे कुछ तो करतू सया मैं नंबर वन आई टोग भू सच से रहूं छमिया कैसे मेरे तुन की प्यास पुझे तू भी लेले हम से आज हो से हुआ हुआ के मेरे तन को चुले रहे हम तुम सारे मिल्के जूमेंगे राख पे नाचों बिल्के साद आज करेंगे मस्ती प्यारे गाद अजब है धर ले अज़ार राख राख पे नाचों तन्दी के पानी में फिर दिंग अब्यास मिटी है दिल भी ये दड़के मन में भी कुछ बात चुपी है बाहू पी ने लू नाचेंगे कुछ बात चुमी है इन आखों से पीलो मस्ती का जाम यही है आई है शकला का बेबी देखो ना बुम बुम चिकिन का बाबा कर ले ना डालो नजवे हम परो रजा अजवे मेरे तन से मस्ती कर लो ना रॉक पेन आचों मिलके सारे आज करेंगे मस्ती प्यारी का तर जब देखर ले आज़ा रॉक, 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 पिल आचो बते सारे आज करेंगे मस्ति प्यार, रात अजब है करले आजा रॉक, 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 ना सता मेरे दिल में कुछत 에요, हम मिलें, और जबनों में हम खोई आ चकर में तु मेरे सरा देखो ये तन है मस्ती वारा ह में अंदर आप आज कर देंगे मस्ती प्यारे रात अजब देंगे मस्ती प्यारे रात, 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 अजब देंगे म हम लोग में से कोई नहीं है वो किसी और से प्यार करता है मैरे जाब मेड इन हेविन अंकल और उसे साबित करता है हमारा सच्चा प्यार अगर आप 100% जज हैं 1000% पापा भी है तो वंशी की प्यार के साथ नियाय ज़रूर कीजिए अंकल इतिहास में उन्हें माते थे जो प्या करते हैं लेकिन प्यार को कोई नहीं मार सकता गुडबार अगर तो महारा बेटा अच्छा चटका दे रहा है मैंने चार वेदों को देखा 4000 कुंडलियों को देखा उनमें से चार लड़कियों को चार दिश्राओं से चुना अबे पाच्वी लड़की कौन है हावा हावा भ और मैं एमर्जेंसी एट के साथ वामशी शेर तहार है चेर्स उन चार लड़कियों को चुन्न में मुझे दो साल लग गए लेकिन तुम्हार एक जटके ने मेरे सारे सपने को तोड़ दिया वाट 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 शाट लेकिन फिर भी मुझे गर्व है आखिरकार मेरे बेटे ने किसी को चुन लिया वो भी मिना मुझे पूछे हुए चलेगा मुझे कोई फरक नहीं पड़ता मुझे बहुत खुशी है कि तुमारी बेहन की शादी एक अच्छे घर में हो रही है बहुत खुश हूँ मैं आप सब लोग यहीं पर है मुझे पता है कोई मेरी हेल्प करो प्लीज यह सब क्या नाटक है आपका गेटप सेटप बदलने के लिए वंशी ने यह सब भेजा है क्यों इस गेटप में बुरा ही है क्या यह गेटप आपके गाउं के लिए तो ठीक है मगर जज के हैं अपनी बेहन का रिष्टा ले कर जाएंगे तो अब उनके लेवल के लिए उन तुम लोग मुझे ऐसे मत देखो जैसे हम घुनेगारों को देखते हैं मैं मेहमानों के साथ अच्छे से पेशाओंगा और इज्जत से बात करूंगा उनसे ओके देख मेरे बाई तू बास से मुकर्णमत रिष्टा कबूल कर ले मा यही है बाबी क्यों जी लड़की बहुत सुन्दर है ना मुझे लगता कि मैंने उसको कहीं देखा है मैंने पहले से देखा नहीं लेकिन मुझे यह आदमी गडबर लग रहा है ये तुमारा पुलिस ओले दिमाग बोल रहा है रिटार्ड होने के बाद पुलिस पुलिस ने रहती क्या डेडी ये मिस्टर भूपती है नमस्का नमस्कार जजज साब ये मेरी पतनी वो बहन नंदिनी और वो मेरी दादी ये है बहन नंदिनी आश्रेवाद लो कि तुम्हारी शादी किसी भी घर में हो मैंचाओगा हमेशा तुम खोस रहो कि ज canal कि बहुत अच्छा आशिरवाद था मुझे पसंद आया कल की बाद तो कोई नहीं जानता लेकिन ये आशिरवाद हमेशा रहते हैं ये आपका भाई है जी नहीं तो आपको ये भाईय क्यों कह रहा है क्योंकि इनके लिए ऐसा ही है ये छोटे भाई जैसे हैं ओ देख क्या रह है मुझे इसा पसंद नहीं है ये हमारा रिवाज है दो इने लीजी अगर हम इनकी शादी करवां दे देखिए भूपती जी ये जो प्यार है ना इसमें दो दिलों का संबंध होता है लेकिन शादी दो परिवार से संबंधित होती है मेरे इसाब से शादी कोई घर की है मुझे फैसला लेने के लिए दो दिन का समय चाहिए अच्छा मैं दो दिन के बाद यहां आऊंगा आशा करता हूं आप अच्छी खबर सुनाएंगे नमस्ति चलता हूं सर सभाल के जाये अब मेरे पास उनकी वोटो भी है वोइस रिकॉर्डिंग भी है उसकी एरिया के है इसे बात करता हूं उस भूपाति का इतियास निकालता हूं है 20 वह वो खरा असोना है खरा सोना जरण कोल के बताँ वह जज़ज के ओदे से रिटार नहीं हुआ है रेजाइन किया है। ऐसे आदमी को छोड़ दूँ इसलिए मैंने उस ड्रग डिलर को पांच साल की सक्स सक्स सजा सुनाई और अपने जॉब से इस्तिपाद दे दिया मुझे इस केस में न्याय करने के लिए उपर से पॉलिडिकल प्रेशर बहुत था इसलिए मने रिजाइन दे दिया अगर आप जैसे कुछ और अधिकारी हो तो फिर कुछ और कुरसियां खाली होती वाह वाह कई जज तो महान है प्रेस्टीज पटवर्धन मेरी बेहन का ससुर है अच्छा उसका क्या हुआ किसका वो मुझरिम जिसको जज ने सजा सुनाई वो उसे पांच साल की सजा हो गई वो एक दो दिन में बहराने वाला है ये उसका फोटो अरे बले इससे ज़रा याद रखना वो किसलिए भाई ये दिखा तो इसका सिर काट दूंगा मेरी बेहन के ससुर का दुश्मन मेरा दुश्मन जहां तक मुझे पता है इन 25 सालों में पहली बार तुमने कोई अच्छा काम किया है आईए आईए नमस्कार जज साब आई चक्कर रगाए जा रहे है आपने कहा था दो दिन में फैसला सुनाएंगे हम उस अच्छी खबर का बेसबरी से अंदेजार कर रहे है अच्छी खबर है लेकिन आपके परिवार के लिए नहीं मेरे परिवार के लिए जैसे शादी के लिए दूलन की कुंडली निकालने पड़ती है उसी तरह मैंने आपकी जर्म कुंडली निकाली है पर किसी जोतिश्य नहीं, पुलिस और प्रेस से टाइम्स, वारताहर, जोती, हिंदुस्तान आपका यतिहास इन सब में छपा हुआ है अगर आपने इस सब कुछ स्वतनदरता संग्राम के लिए किया होता तो शायद आपको भारत रत्न मिला होता लेकिन आपने ये गुनापने अपने सवार्त के लिए अपनी गलतियों को छुपाने और अपनी ताकत दिखाने के लिए किया है आप एक खूनी है आप एक तना शाह है आपको पता ये क्या है इंडियन पिनल कोट इसके अंदर हर गुणा के लिए एक सेक्षन है जो गुणा आपने किया है किसी भी सेक्षन के अंतरगत आपको सजा मिल सकती है ये सब कहानिया पुलिस ने लिखी है जो कहानों के लिए थोड़ा कड़वी है किसी किस में मेरे खिलाब कोई सबूत नहीं मैं कभी कोड में मुझरिम सावित नहीं हुआ आपके खिलाब कोई सबूत नहीं है तेकिन आपने ये नहीं कहा कि आपने कुछ किया भी न नहीं है आप एक ताना शाह हैं एकदम खतरनाक अगर आज आप किसी को मारेंगे तो दस साल के बाद आ करके उसका बेटा आपको मारेगा और तो और वो मेरे बेटे को भी मार सकता है मैंने इसको पालपोस कर बढ़ा किया है आपके गुणाहों की बली देने के लिए नहीं सु आपको क्या चाहिए मांग कर देखो लाख मांगोगे करोड दूंगा अगर घर बोलोगे तो पूरी गली ही खरीद दूंगा सब मेरे खांदान को चानते हैं साथ पीड़ी से मेरे लिए ये रद्दी कागज हैं जिसके मन में भी जो आता है बस लिख देते हैं अब बोलो मुझे दौलो दौलत नहीं चाहिए इजददार परिवार चाहिए आप में और मेरे में ज़्यादा अंतर नहीं आप जैसा आदमी एक साइन करता है और किसी को फांसी हो जाती है उसने कुछ किया हो या नहीं मैं भी लोगों को मारता हूँ अगर किसी के साथ अन्याय हुआ है तो आप लोगों को सजा देते हैं और मैं मारता हूँ धर्म के लिए अगर आप मारे तो न्याय है मैं मारू तो गुनाह आप चाहे जो कुछ भी कहें लिगने शादी नहीं हो सकती मैं कितना बड़ा तानाशा हूँ ये तो मेरे इलाके में आके पता चलेगा आपको आपक हो पता है शादी क्या चीज होती है जिन्दगी भर कर साथ तुमसे रिष्टा जोड़के कोई जी नहीं सकता गटाओ यही मैंने आपके बेटे से कहा था मैंने कहा था तू कभी मेरी बेहन से शादी नहीं कर सकता पर उन दोनों के प्यार के आगे मेरी जिद्वी जुग गई सिर्फ मैं ही नहीं हर किसी को प्यार के आगे जुकना ही पड़ता है आप दूले की तरफ से हो आप हमसे एक कदम आगे ही हो हम लोग लड़की वाले हैं हम आपसे दस कदम पीछे ही हैं एक भाई होने के नाते मैं कुछ कहना चाहता हूँ हम हर फैसले के लिए हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं आप हमारे हाई कोर्ट हैं इसलिए मेरी बेहन के प्यार के साथ नियाय कीजिएगा मैं जल्दी ही वापस होँगा नंदे ने अपने ससूर से आशिरबात लोगा अलो डॉक्टर साब बोल रहा है मैं डॉक्टर वैदनात बोल रहा हूँ रात को हैदराबाद बिर्यानी कुछ ज़्यादा हो गई थी तो पच्चे नहीं रही है कौनसी दवा इलू अरे आप भी तो डॉक्टर हो मेरी फीच थोड़ी ज्यादा है वो जज है तो क्या हुआ मेरे पोते के बारे में उल्जी सीदी बाते करेगा वो इस जूटरा देवी का अच्छीता से जानता नहीं है अगर मैंने साड़ी बांदेर हाथ में तलवार खीच ली ना तो चोड़ा तरफ लाशे लाशे देखने को मिलेगी भड़ाया जज का बच्चा दादी मा शान्त हो जाए क्यों शान्त हो जाए हम उनके घर रिष्टे के बात करने गए थे और उन्होंने हमसा किस तरह से बात की मजह माफ करना भाईया मेरी वज़े से आज आपको इतना अपमानित होना पड़ा इस सब मेरी वज़े से हुआ भाई एक बार हां कर दो उस जज का सर तुमारे कदमों में पड़ा होगा हाँ भाई काट डालिंग उसे क्या हुआ अप ऐसे हस क्यों रहे है उस जज ने गलत क्या किया उसने मेरे बारे में बताया यह बताया कि वो अपने बेटे से कितना प्यार करता है मेरी जिंदेगी में पहली बार मेरे सामने कोई खड़ा होके सच बोल रहा है मैं उस जज का सम्मान करता हूँ नंदिनी, मैं तुमसे वादा करता हूँ, कि ये शादी जरूर होगी किसके नाम से पूजा करानी है? वामसी, मेरे होने वाले जीजा उनका गोत्र? गोत्र? अक्षे धारी आप लोग आरती लिजिए ये रोक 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 लगता है ये इसी शहर की है आ देखते हैं ये चल जल्दी बट भाई आज करो जजज के बेटे के साथ घूम रही है शादी भी करने वाली है पास पास आँ चला रहा हूँ, चला रहा हूँ जल्दी कर, भगा भगा, ख़ड़ तेश चला आज चला रहा हूँ अच नहीं ने चाहिए एई, काउन है बेदू भाईया, भाईया क्यों रहा है? आज पास साल के बाद मैं जेल से बाहर निकला हूँ मुझे रिसीब करने के बज़ा है तु रोड़ पे घुम रहा है अरे भाईया, आप नहीं जानते वो लड़की, कौन सी लड़की जज की होने वाली बहू है जज की होने वाली बहू? उस जज की बेटी को उठा तू आज उसका रेप करना इसका रेप बाद में करेंगे एए, सॉरी जो भी इस देश में पैसा कमाता है उसे टैक्स भरना पड़ता है लेकिन तेरे बाप ने मुझे पांस साल के लिए जेल में भेजा और मैं एक रुपिया भी नहीं कमा पाया और तेरा बाप करोड़ पती बन गया अब तेरे बाप को भरना पड़ेगा मेरा टैक्स मतलब एक साल का एक करोड़ और पांस साल का पांस करोड़ तेरा बाप पांस जन्मों तक घूल नहीं पाएगा जो अभी हम तेरे साथ करेंगे देखती रहना तू हम क्या करते हैं छोटो पहले ये डील तुम साइन कर लो उसके बाद तुम्हारे दोस्त भी साइन कर लेगा आज गया आज डीजी भी को फोन करें अरे छोड़ना यार आशा पता डीजी भी क्या करेगा वो कमीशनर को फोन करेगा, कमीशनर पुलिस को फोन करेगा, एक बार पुलिस में कंप्लेंड हो गई, तो वो लोग श्वेता को जिंदा नहीं छोड़ेंगे, मैं इनसे 20 साल से डील कर रहा हूँ, तुम ये बास समझ नहीं पाओगे, बलाई तुम श्वेता के पिता हो, लेक तुम श्वेता, तुम ठीत तो हनो बेटी, मैं बिलकुल ठीक हूँ, थाइंगाट, बेटी तुम उनसे कैसे बच के निकली, नमस्ते जच साहाब, आप यहां क्यों आए, मैंने कहा थाना मैं जल्दी ही आऊँगा, और मैं बादा नहीं तोड़ता, मैं आपका फैसला सुनन होगे, शहर में भी आप अपने आपको रोक नहीं बाते हैं, फोन देखें बिना जी नहीं सकते, मैं अपने बेटे की शादी आपकी पैंसर नहीं करा सकता, गेट आउट, टैटी, आप किसी गेट आउट बोल रहे है, फ़ड़ी दिर पहले आपने तैंक गोड कहा था, आप है, पले, आप आई, मेरी बेहन के ससुर को इससे कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए थी ना, आपने कहा था, इसका सथर काट देंगे, हाँ, है, कौन है भी दूब, भाई चुछ झाल! क्टिक SPOTK ** सबस्फिक SPOTK कि एइ एफ एफ कि एफ कि एफ Mhm कि एफ बाई, एए, बले, बाई, एए, तुरे भाई पे हाद उड़ाया, अब तुसनना नहीं बचेगा, क्या उखाने का ये, बाई, इसका मेरे को जान से मार दो, मेरी बेहन के ससूर को दुबारा तकलीद दीना, काट के रख दूगा, कौन था भी ये, मैं अपनी जिल्दगी में किसी का अइसान पसंद नहीं हूँ, ये मेरी बेटी को बचाने के लिए, डैडी, अंकल अगर पांच मिनट भी देर से आते हैं, तो मेरे जिन्दगी बरबाद हो जाती, आप इन्हें पैसे दे रहे हो, अगर मुझे कुछ हो जाता है, तो भी आप पैसे ही देखते रहते, इस देश में रोज हजारों रेप केस कोट में आते रहते हैं, कुछ गुनेगारों को सजा मिलती है, लेकिन एक लड़की की खोई इज़त एक जज़ वापस नहीं दे सकता, रो मत बेटी, तुम्हारे पापा को तो सिर्फ यहाएं धार्म से मतलब है, और किसी से कोई मतलब नहीं, अब कुछ समझ में आ रहा है मेरे, ये काम करके तुम दिखा रहेगो, तुम अच्छे इनसान हो, तुमने मेरी परिवार का दिल जीत लिया है, लेकिन तुम मेरा दिल नहीं जीत सकते, किसी और की बातों में भरोसा नहीं करना चाहिए, आप मेरे गाउं आईए, फिर मुझे देखिए, मैं अच्छा आदमी हूँ या बुरा आदमी हूँ, आप डिसाइड कीजिए. क्या हुआ जाद साप, आप मेरे गाउं को देख कर हस रहे हैं? नहीं, मैं आपको देख यह हस रहा हूँ, आपके घर जाने के लिए, आप के साथ 5 गाड आगे, 5 गाड फिछे चल रहे हैं, और 100 लोग सेक्योरुटी के लिए हैं? यह security मेरे लिए नहीं, आपके लिए है, आपने अपनी जिंदगी में बहुत सारे फैसले सुनाए है, कुछ लोगों को न्याय मिला है, कुछ लोगों को नहीं, कोई भी किसी भी वज़ा से आपसे बदला ले सकता है, आप मेरे महमान है इस वक्त, आपको कुछ नहीं होना चाह हे भगवान, हे भगवान, हे भगवान, मैं सोच रहा था, उस नहीं की शादी मैं करवाऊंगा, और उस भूपती की इज़द मिट्टे में मिला दूँगा, भूपती इस शादी के लिए किसा मान गया बे? अगर किसी का थोबड़ा अच्छा हो, तो कोई भी अपनी बेटी देने के लिए तहियार हो जाता है, तोबड़े के सिवा उस नहीं के पास है क्या जो उसकी बैण उससे शादी कर रही है, यह बता, आप क्या बोल रहे हैं, मैं आपके यहां बैटके अपनी जिंदगी खरा तो, यह शादी नहीं हो सकती, यह आप का कह रहे हैं, आप ही न तो कहा था, कि आप उन दोनों की शादी करवाना चाहते हैं, चाहे जितना भी खर्चा हो जाए आप भरेंगे, वो क्या जूर था क्या, मुझे लगा मम्शी की शादी इसे घर से होगी, इसलिए मैंने सिल्के के रात के लिए नहीं खरीदे, मैंने तीन जोड़े तीन रातों के लिए खरीदे हैं, तेरे काम करो, उनको अपने घर बुला, उनके सामने मुझरा करो, धक धक करेने लगा, ओमोरा जीरा, डरने लगा, सजना, ऐसा का होगी, तो अब जाकर तुमारी खुझली मिटेगी, चल पागल कहेंगी, अब यहाँ पर क्यों गड़ी है, चल अंदर जा, वो भूपती जो भी चाहता है, वो उसे नहीं मिलना चाहिए, वो कैसे जीजा, जाज को मार देंगे, फिरिशादी रुप जाएगी, अगर जाज और पुलिस वालों को आप मारेंगे, तो लोग आगो फैसिस नहीं, नेक्सलाइट कहेंगे, एक फैसिस सो नेक्सलाइट के बरावर होता है, देखना मैं उसे किसे मारता हूँ, इस पर भी एक कहवत है, भोगने वाला काटता नहीं, चुपकार, इस बार भोगोंगा नहीं, काट लूँगा, आंटी जी, कब चलेंगे कांची, क् कर पढ़ी, दिलखुश नगर, अमर पेट, इतना हिलो मत भावी, यह क्या, मुझ पे रोब चमा रही हो, मैं आपकी ननद हो ना भावी, इतना हग तो मेरा बनता है ना, क्या बोला इसे, डाडी, इस लड़की को क्या बोलाया तुमने, भावी, इसका एक नाम भी है, क्या ह इसको इसी नाम से बुलाओ, भावी इसको शादी के बाद बोलना, क्यों बनाओ नाम से, भावी, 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 मेरे प्यारी भावी, मेरी अच्छी भावी क्या बात, आपने इतना खाना बनाया, क्योंकि हमाया है, नहीं बेटा, रोज बनता है, तो सुबज शाम इतना खाते हैं, रोज इस घर में 30-40 लोग खाना खाते हैं, हमारे घर से कोई भूका नहीं चाता, डाडी, खाना कैसा लगा, खाना तो अच्छा ही है, लेकित थोड क्या है, हमें और कुछ नहीं चाहिए, तुम बैठो, रहने दीजे, मैं बाद में खालूंगी, बुरा मत मानिएगा, नंदीनी का अज उप्वास है, उप्वास है, पर किसले है, उसने साथ शुक्रवार का व्रत रखा है, ताकि उसे वो मिल जाए, जिससे वो प्यार करती ह है, वो शुक्रवार को पानी तक नहीं पीती, क्या है ये, मैं तुम्हारे लिए जूस लाया, इसे जल्दी से पीलो और अपना व्रत तोड़ो, मैं कोई भूख हरताल पे नहीं हूँ, उप्वास है मेरा, भगवान से कुछ मांगना एक भूख हरताली हो गई ना, मैं अपनी पसंद के लड़के से शादी करना ये भी तो मांगना हुआ, अगर ऐसा नहीं है तो ये पीओ, नहीं, आज मैं कुछ भी नहीं पी सकती, दिन बीच चुका है, बारा बच चुके हैं, अब तुम ये पी सकती हो, नहीं पीओंगी, तुम पिला दो, आहा, क्या किस्मत वाह, क्या बात है बेटा, अपने पतनी से इतना प्यार, तेरे पापा के साथ मैंने कितनी बार छगड़ा किया, लेकिन उन्होंने एक बार भी मुझे खने के लिए नहीं पुछा, और तुने भी तो खाने का छोड़ एक लास पानी तक नहीं पिलाया, जब मैं एक बार फि तुरवाने के लिए कुछ न कुछ लेकर आएं, लेकिन कोई खिलाएगा नहीं, बेटा तुम किसे के बात मत सुनना, पिलाओ, जल्दी पिलाओ न बेटा, जट साब, ये पूरा का पूरा बाग आपके बेटे का बाग है, मेरे बेटे का बाग, उसने कब खरीदा ये, उसन है मेरे रता है!? भाई भाई बेंकेट के आजमियों ने अपने घर पर हम ना कर दें भाई चलो रहा है आज तुम लोग जो कर रहें बलता है सक्षिन 337 के अंतरर तुम लोग अंदर डाल दूंगा है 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 रगजा है भाई तुम रुखने के लिए क्यों बोल रहे हो एक-एक को काट देंगे हम हम इने मार सकते हैं पर मैंने जच साब से वादा किया है का अरे किया उन्हों ने आपको बहुत मारा डाड़ी यहां हर को किसी को बेवजा नहीं मारता है तुम्हारे भाईक तो हर्जा दुश्मन है सजह बीटा जो धर्म की रहा पे चलता है उसके बहुत सारी दुश्मन होते है अरे ठीक है ठीक है बेटा आपको उठने की जरूरत नहीं बेटा हम आपके शहर में आये थे और आपके शहर में हम पांच दिन रुके थे वहाँ हम लोगों ने देखा कि वहाँ आम लोगों के लिए हर गली में एक न एक मंदिर जरूर है मैं ये तो नहीं जानती उन मंदिरों में भगवान उनके कश्ट दूर करता या नहीं लेकिन इस छोटे से गाउं में अगर किसी को परिशानी होती है ना तो वो हमारे दर्वाजे पे आता है और उसके परिशानी दूर हो जाती है मैंने जिन्दकी में आज तक ये नहीं देखा लोगों की बाते सुननी पड़ रही है उसे मारवे खानी पड़ रही है मेरे पोते ने आज तक इतना नहीं सहा बहुत हो गया बेटा बहुत हो गया वो तुमसे मुकाबला नहीं कर रहा है बेटा वो अपनी बेहन के लिए समझोता कर रहा है आप यहां महमान है हमारी वज़े से आपको इतनी सारी चोटी लगी है हमें माफ कर दो बेटा, माफ कर दो, मैं जा रही हूँ वंशी मुझे लगता है हमने कोई गलती की है लेकिन किस चीज में? अगर उस दिन हमने मंदिर में शादी कर ली होती, तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होती तुम्हें चिंता करने की जुरूत नहीं है, मुझे अपने प्यार पे भरोसा है सुनिये जी मुझे बहुत डर लग रहा है, कल नॉमिनेशन्स है पता नहीं क्या होगा जो किस्मत में है वही होगा, तुम जा के सोजो नन्दीनी चल मेरे साथ, मेरे साथ हाओ बताती है यह लोग बाबी यह सब क्या है? तुम कुछ मत पूछो, तुम्हारे प्यार को यहाँ आए कभी नहीं मिलेगा, तुम जा क्या है? तुम्हारे पिताजी तुम लोग की शादी नहीं होने देगी बेटा, कहीं जाके शादी कर लो और खुशे से अपना घर बसाओ अरे बात वो नहीं है, असल मैं मुझे पता है, तुम नंदीनी का ख्याल हमसे जादा रख सकते हो मा आप तो यह नहीं समझाओ तुम कुछ मत बोल, हम दोनों यहीं चाहती है लेकिन भावी, जब यहां सब कुछ ठीक हो जाएगा मैं खुद तुम्हें यहां बुला लूँगी, तुम लोग जाओ यहां से ओके, ओके, ठीके, ठीके, चलिए, चलिए, पैठिए मेरे पिताजी हमेशा एक बात बोलते हैं जिन्दगी में तुम्हें दो रास्ते मिलेगे, पहला रास्ता सही होगा और जो दूसरा रास्ता होगा, वो हमेशा गलत होगा गलत रास्ता अपनी तरफ खीचता है, उसमें मुश्किले कम होती है पहले हमें लगता है हम जीत रहें लेकिन आखिर में हम हार जाते हैं सही रास्ता वैसा नहीं होता पहले मुश्किले सामने आती है कदम कदम पर इम्तिहान होता है बहुत दुख जहलने पड़ते हैं लेकिन आखिर में जीत हमारी होती है इसके दादी की एक ही ख्वाइश है वो इसकी शादी दिखना चाहती है और उन्होंने ये भी कहा कि इन दोनों के दिल की इच्छा क्या है अगर हम शादी करना चाहते तो मैं इसे किसी भी मंदिर में ले जाकर मंगल सुत्र पहना देता और दुनिया की नजरों में हम दोनों एक दूसरे के लिए पती पतनी बन जाते लेकिन दुनिया से जादा हमें इन दो परिवार का आशिरवाद जरूरी है अब आप ही बताईए क्या हमें भाग कर शादी करनी चाहिए मैं हमेशा चाहती थी नंदिन की शादी धूमदाम से हो लेकिन मैं भी यही कहना चाहरी है जो यह दोनों कह रही है तुम दोनों चले जाओ आसे भले ही तुम लोग हम से छोटी हो पर एक्गम सही हो जो भागता है वो कभी जीतता नहीं और जो जीतना चाहते हो कभी भागता नहीं मुझ पर विश्वास रखो यह शादी सबके आशिरवास से ही होगी बात वो नहीं है मैं तुम दोनों पर पूरा भरोसा करता हूँ लेकिन वो भुपती के बच्चा लड़ाई जगड़ा छोड़कर सादू बन गया है ये बात मैं नहीं मान सकता हाँ जीजा जचकी सर्त है अगर भुपती ने लाई जगला छोड़ दिया तब ही उन दोनों की शादी होगी कुच जाईए आप इस जंग में मर्द की तरह कुच जाईए जीजा जी यही हमारे लिए अच्छा मोका है इससे अच्छा मोका आपको फिर कभी नहीं मिलेगा मैं नहीं चोड़ूंगा वो पती को कुछ भी करके हमें रोकना होगा और यह देखना होगा कि वो हमसे आगे न करना चाहिए ए चला है कि अब आपको पता है मेरा फैसला क्या है मुझे आशिरवाद दीजिए अपना आशिरवाद दीजिए मा आपको नॉमिनेशन के लिए हथियारों को जुरूत पड़ेगी तुम लोगों ने सुना नहीं हथियार यहीं रख दो यहां पर सायन करिए पैस्ट ऑप लग थांक्स अरे वाह मैंने उससे पहले नॉमिनेशन के पेपर बर दी है दिल को शांती मिली यह कोई दौर थोड़ी हो रही है कि जो पहले नॉमिनेशन भरेगा वो जीतेगा वो भी यहां नॉमिनेशन भरी नहीं पाएगा वो कैसे अब जंडू बाम हमारे आदमी लोग उसका ढोल बजा देंगे जो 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 ज रहे बंगर! बंगर!!!! देहे बंगर-पार!! और भर भर! और भी वनगर! कर दो अभी कि लुटार का फ़ spray लुटार का वर्जाए लुट नुट हम्रे अचला कृशान Community इसनालै है PewCH Raphael थाज़ा हूँ Đम पुद्ट खास अंसायर चाहत। आत्या है भाहिव भोच उसह बसे ऐनी राधर उसे लिए खाँ जो आ को गशा भी बीड़ुट आप पूप एपषिक नौट जा भीड़ हूँ!! जाओ जाए नाशे जाओ खरोब। उन्देर दोग तो जीर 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 मैं! जीर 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 क्याय मैं प्रुप जाओ, प्रुप जाओ लंदिनी मुझे माद्ट जाओ, वो पती खुद लड़ाई में खूद गया, आपने उसे मजबूर किया, अब जेलो, चुप कर अपने हाँ! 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 कRI जो हानां कRIंग हुआ हुआ है अ कियो किыл मग में अ हुआ है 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 तुक दुक दोल एकू झाल उब तो treatment उब ऊब ऊढ़ उब उब ऊब उब चक्न ऑ़ उब जब उब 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 बेंक अट्राटे अब इनकी थुकाई का नंबर है अब निकल जापाऊ नहीं तो अबे देख कह रहे हो मारो उसे वंशी सब रुक जाओ वंशी भविश्य बर्बाद मत करो यह तुम्हारे लायक काम नहीं है भूपत मुझे मत मार मैं अपना नॉमिनेशन वाफस ले लेता हूँ तुम मुझे मत मार प्लीज जो किसी को मारता है उसमें मरने का भी दम होना चाहिए क्या तेरे में हिम्मत है वेंकर ट्रडी एक एमेले बनने के लिए हमारे गाओं में तु इतना खुन खराबा कर सकता है मंत्री बनने के लिए सब लोगों का दिल जीतना पड़ता है खुन नहीं बहाना पड़ता समझा तेरे और मेरे आदमियों ने अपने स्वार्प में कितने लोगों का खुन बहाया है मैंने सोचा था मेरे लोगों की जिंदगी मेरी बेन की शादी से ज़्यादा कीमती है इसलिए तलबार उठाई नामीनेशन फाइल करने में पांच मिनट है दायर, नामीनेशन के पेपर दो भूबर निफाइ उन भूबर निफाइ गिंद्वार आज जिनाफर मैं भूबर निफाइ कि जो भी हम जिन्दगी में बोते हैं वही काटना पड़ता है चलो हम दोनों मिलकर प्यार के बीच बॉएं येलो नफरत से बेहने वाले खून की ये आखरी बूद होगी येलो बिना इलेक्शन के तुझे एमेले बनाता हूं इतिहास में पहली बार इलेक्शन में तुम ऐसे अकेले एमेले होगे जो एक मत से जीता मैं आप सब के प्यार का आभारी हो ताना शाही तभी होगी जब ओपोजिशन होगा अगर हम हाथ मिला लें तो ताना शाही मिट जाएगी मेरी बात मानकर आप इस वेंकर ट्रेड़ी को एमेले बनाईए बेंकर ट्रेड़ी लोगों का भला चाहने वाला प्रतिनीदी बनेगा लेकिन लोगों की दौलत नहीं लूटेगा मैं इस आशा के साथ तुमें ये पद दे रहाओं कि तुम इनकी अच्छी सेवा करोगे अगर तुमने आशाही नहीं तोड़ी तो पांस साल क्या तुम पूरी जिंदगी भर के लिए इस गाओं के एमेले रहोगे और अगर धोका दिया तो भाई भूपती भाई दूसरों का भला करो फिर सभी के सभी लोग तुमें भाई बुलाएंगे मैं भी वही चाहता हूँ फिर मैं भी तुमें भाई बुलाऊंगा याद रखना करेंग operate वाम्से मैं हार गया हार गया मैं हार गया जट साब को दिया वादा तूट गया और तुम दोनों का प्यार नहीं दिला पाया निया है तुम अपने पिता के साथ लोट जाओ और उनकी ही पसंद के लड़की से शादी कर लो तुम्हें जिंदगी में किसी भी मुसीबत का सामना करना पड़े तो बूलना मत कि ये शुपशित तक हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा वेटी नंदिनी माफ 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 कर देदा मेरा प्यार हार के मुझे दुख नहीं है लेकिन मैं खुश हूँ क्योंकि आप नहीं हारे मेरी ये खुश नसीबी है कि मैं आपकी बेहन हूँ अभी तक मैंने फैसले गवाहों के सुनने के बाद दी है लेकिन आज पहली बार मैं अपना फैसला गवाह बन करके दूँगा जब आप पहली बार हमारे घर आये थे तो मैंने आपने एक तनाशा देखा था तनाशा मतलब जिसमें हंकार और घमंड हो लेकिन आपने लोगों की जान बचाई आपने मेरी बेटी की जान बचाई इस गाउं के लोगों के दिल सोने के हैं वो आपको बहुत मानते हैं मैंने कहा था कि एलेक्शन बीना हिंसा के जीत के दिखाई है लेकिन भविश में होने वाले एलेक्शन में भी जो हिंसा होगी उसको भी आपने एकदम फुल स्टॉप लगा दिया आपने ताना शाही हटाने के एक अच्छा है लिकाला बेहन के बारे में सोचने के बजा है आपने सब के बारे में सोचा और हम सब को जीत लिया इसी को जीत कहते हैं और यही मैं चाहता था मुझे गर्व है कि मैं आपसे रिष्टा जोड़ रहा हूँ जितना गर्व आपको हो रहा है उतना ही मुझे भी हो रहा है इन दोनों की शादी कराने में अपने बुजूर्गों की बात मान कर शादी करने की इच्छा नहीं इनके इस प्रेम को जीत दिलाई है यह हमारी जीत तो है ही नहीं हमने प्यार पे भरोसा किया और आपने हम पे भरोसा किया असल में हमने प्यार तो आपसे ही सिखा है हमने एक कदम बढ़ाया तो आपने हमारी तरफ दस कदम बढ़ाये और हमारी लव स्टोरी को लवली स्टोरी बना दिया शाबाश तुमने ये साबित कर दिया कि अगर हम सच्चे दिल से कुछ चाहें तो हमें जरूर मिलता है अब एक शुमूरत वाला दिन तैय करें